नमस्कार, जय CLC. कैसे हैं भाई? तो दोस्तों आज 1 जुलाई को फिजिक्स का 19वां पंच हम लोग शूट करने जा रहे हैं। आप सब जानते हैं 20 पंच हैं। 19वां पंच शूट होने का मतलब है 1 से 14 तक लगातार हो गए, 17, 18, 20 पहले जगसीर भाई ने कर दिए। अब मेरे को केवल आज 19वां करना है, फिर 15 और 16 करना है। तो ये 19वां पंच शूट होने के बाद 14, 15 और 16 दो आपके पास पंच रहेंगे फिजिक्स के बाकी। तो ये हमारा प्रोमिज है कि ये आपके पास 4 जुलाई से पहले पहले आ जाएंगे। ओके डियर। और दूसरी खुशी की बात आपको पता है केमिस्ट्री पंच भी हमारा स्टार्ट हो चुका है और आज हमारे अभिषेक मिश्रा का पहला ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का वीडियो उसका अपलोड हो चुका है। 8 जुलाई तक प्रोमिज है केमिस्ट्री के 20 के 20 पंच, फिजिक्स के 20 के 20 पंच, और एक बहुत बड़ी गिफ्ट दे रहा हूं बच्चों आपको, JEE के भी 2020 और 2021 के JEE मेन के जो पेपर हैं वो टोटल 22 पेपर हैं, उनको भी टॉपिक वाइज फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के सारे वीडियो अपलोड करेंगे। तो फिजिक्स केमिस्ट्री के वीडियो दोस्तों NEET में भी काम आएंगे, JEE में भी काम आएंगे। मेरी रिक्वेस्ट है उनको भी निकाल लेना, वो CLC Sikar यूट्यूब चैनल पे। एक आपसे निवेदन है, CLC Sikar जो फेसबुक पेज है उस पर डेली 6:30 लाइव आए दोस्तों, वहां डेली आधे घंटे बहुत अच्छी बातें होती हैं। मैं आपको विश्वास दिला सकता हूं वो आधी घंटा आपके 23.5 घंटे को बहुत फ्रूटफुल कर देगा। इसके अलावा आपसे वही अपील, आपको कोई दिक्कत आती है, आप JEE NEET 2020 के हिंदुस्तान के कोई भी स्टूडेंट हो, आप मेरे खुद के number double nine two eight seven three double eight double eight पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। ठीक है, शुरू करें पुत्र। तो आज का टॉपिक है हमारा Modern Physics, जिसमें क्या क्या है, फोटो इफेक्ट आएगा, न्यूक्लियर फिजिक्स आएगी, एटॉमिक स्ट्रक्चर आएगा, रेडियोएक्टिविटी आएगी, मैटर वेव आएगा, ये सारा मैटर जहां से 45 में से राउंड फिगर में 6 से 8 क्वेश्चन तक NEET में आते हैं। और ये वो प्रश्न हैं जो हर उस बच्चे के सही होते हैं जो सिलेक्शन रेंज का बच्चा है। और मेरा ऐसा मानना है, तो अनुभव कहता है जिसके ये गलत हो जाते हैं वो सिलेक्शन रेंज से अपना बाहर हो जाता है दोस्तों, क्योंकि ये सबसे आसान टॉपिक मानता हूं मैं। शुरू करूं तो पहला प्रश्न आप लोग पढ़ें। अगला साहब कहता है फोटोन के दो पुंज जिसकी ऊर्जा धातु के कार्य फलन से दुगनी है और 10 गुनी है, क्रम से धातु की सतह पे गिरते हैं तो दोनों कंडीशन में जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं उनके मैक्सिमम वेलोसिटी का अनुपात क्या है, रेशियो क्या है। ठीक है, पेज खाली करें। प्रश्न को करने से पहले मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की आपको पूरी कहानी बता देता हूं। शुरू करूं, आ जाओ डियर। देखो डियर, ये कोई पदार्थ है मान लो, ठीक है भाई, ये कोई पदार्थ है, वो नाभिक है, इलेक्ट्रॉन चारों ओर घूम रहे हैं, आप सब जानते हैं। इस पे कोई हम लोग फोटोन आपतित करते हैं, ठीक है डियर। इस फोटोन की एनर्जी है मान लो एच न्यू, इस मटेरियल का वर्क फंक्शन है डब्ल्यू नोट, ठीक है डियर। तो इसकी इक्वेशन बनेगी H nu equal to W naught plus half M V square. Simple example है। माना इसका वर्क फंक्शन है चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, आप इस पे छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटोन डाल दोगे ना तो चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो खर्च होगा इसको बाहर निकालने में, और दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो उसको काइनेटिक एनर्जी रूप में बाहर घुमाएगा। और दूसरी आप जानते ही हो, यदि वर्क फंक्शन चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट है उससे कम डालोगे तो चाहे एक डाल दो चाहे अनंत डाल दो, कभी भी इलेक्ट्रॉन का इमिशन नहीं होता है। क्योंकि याद रखो एक फोटोन का संबंध किससे होता है, एक इलेक्ट्रॉन से होता है। यहां दो बात और सुन लो, यदि इंसिडेंट फोटोन की फ्रीक्वेंसी बढ़ाई जाती है तो इमिट इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बढ़ेगी, और यदि इंसिडेंट फोटोन की तीव्रता बढ़ाई जाती है, ओके डियर, इंटेंसिटी बढ़ाई जाती है तो करंट बढ़ती है। नंबर ऑफ फोटोन ज्यादा होंगे तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे तो I equal to D Q by D T धारा ज्यादा बहेगी। तो यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपकी फोटोन की आवृत्ति बढ़ाओगे तो विभव बढ़ता है और तीव्रता बढ़ाओगे तो धारा बढ़ती है। यानी इंटेंसिटी का संबंध करंट से है, फ्रीक्वेंसी का संबंध वोल्टेज से है, जिसको अपन स्टॉपिंग वोल्टेज कहते हैं, जिसको निरोधी विभव कहते हैं। बात प्ले पड़ रही है आपकी? तो आप देखो H nu equal to W naught plus half M square. H nu क्या है? इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी, आपतित फोटोन की ऊर्जा। डब्ल्यू नोट क्या है? वर्क फंक्शन, कार्य फलन। हाफ एम स्क्वायर क्या है? उत्सर्जित इमिट इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी। थोड़ा सा उसको और मॉडिफाई करूं तो ये ऐसे बन जाता है H nu naught plus E V zero. What is V zero? Stopping potential. दोस्तों यदि इस रिएक्शन को मैं थोड़ा सा इक्वेशन रूप में लूं तो आप सब जानते हैं डियर कि E V naught equal to H nu minus H nu naught. यदि आप इस we note को यहां रखो तो H upon E nu minus H upon E nu naught. अब आप यहां देखो, इसको मैं y कहूं, this is y equal to M X minus C. देखो H constant, E constant, nu naught क्या है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, दहली आवृत्ति, जो एक पदार्थ के लिए चेंज नहीं होती है। ये सारा खेल क्या है? कांस्टेंट सी हो गया। यहां न्यू क्या है? वेरिएबल फ्रीक्वेंसी। We note क्या है? स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो y equal to M X minus C. दोस्तों याद करो, इसी पर बाकायदा फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन बनी और इसका ग्राफ खींचते हैं तो आप इधर देखो डियर, वाई पे कौन है? We note, और ये तो कौन है? एच अपॉन सी तो स्लोप है, ये न्यू है, तो याद करो डियर ऐसे इसका ग्राफ आता है y equal to m x minus c. It's right. Photo electric effect का मूल फैक्टर है, याद करो इसी की स्लोप, इसकी स्लोप क्या है? थीटा, किसके बराबर है? एच अपॉन ई के बराबर है। ई की वैल्यू आप जानते हो दोस्तों, पहली बार इस इक्वेशन से प्लांक कोफिशिएंट का मान निकला था, इसीलिए इस इक्वेशन पर आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्लियर? आइंस्टीन को इस पे नोबेल पुरस्कार दिया गया था क्योंकि प्लांक कांस्टेंट की वैल्यू ही आप जानते हो Modern Physics का आधार है। यदि Modern Physics में फोटोन का पता नहीं है, फोटोन एच का पता नहीं होता तो फोटोन का पता नहीं होता, तो दोस्तों Modern Physics का शायद रूप ही कुछ इस और होता आज। इसलिए ये आपके सामने एक बहुत सी प्यारी, इसको बोलते हैं आइंस्टीन की प्रकाश विद्युत समीकरण, photo electric equation of Einstein, याद है ना? अक्सर जब भी बा, बात आती है आइंस्टीन की, लोगों को लगता है आइंस्टीन का E equal to M C square बहुत काम का है, उस पर मिला होगा नोबेल पुरस्कार, लेकिन इस पे दिया गया नोबेल पुरस्कार आइंस्टीन को। क्लियर? फिर सुन लो, इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी, वर्क फंक्शन और इमिट इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी। फिर सुन लो, इंसिडेंट फोटोन की आवृत्ति बढ़ाओगे तो विभव बढ़ता है, तीव्रता बढ़ाओगे तो धारा बढ़ती है। Frequency equal to potential, intensity equal to current. Okay, thank you. ठीक है पुत्रो, अब अपने क्वेश्चन पे आते देखो क्या कहता है। कहता फोटोन के टू स्ट्रीम ऑफ फोटोन्स, देखो दो पुंज है फोटोन के, पदार्थ यहां भी वही है यहां भी वही है, यानी मैटर नहीं बदला ना, तो यहां भी डब्ल्यू नोट और यहां भी डब्ल्यू नोट। यहां पर एक फोटोन डाला, यहां पर कोई फोटोन डाला, एक बात गांठ बांध ली भाई, एक फोटोन का संबंध किससे होगा? एक इलेक्ट्रॉन से। अगला साहब कहता है फोटोन के दो पुंज जिनकी ऊर्जा धातु के कार्य फलन से दुगनी है और दस गुनी है। यदि यहां डब्ल्यू नोट है तो इस दोस्तों यहां जो एच न्यू नोट है वो क्या है? टू डब्ल्यू नोट है। और यहां टेन टाइम है तो यहां जो एच न्यू है वो क्या है? टेन डब्ल्यू नोट है। क्लियर? अब वो कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उनकी वेलोसिटी क्या होगी। लो मैं तेरे लिए थोड़ा कलर चेंज करूं, मेरी बात ध्यान दे पुत्र, इसको मैं कह दूं E equal to W naught plus half M V square, अपना ऐसा बोल दे इसको, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब मैं डब्ल्यू नोट को यदि डब्ल्यू नोट कहूं तो मेरा ई क्या होगा? टू डब्ल्यू नोट प्लस क्या है? Half M V one square बोल दो, पहला केस है ना, इसके we one बोल दिया। आगे चलो, आगे अगला कहता है डब्ल्यू नोट, देखो भाई डब्ल्यू नोट चेंज नहीं हुआ क्योंकि मैटर वही है ना, तब जब तक मैटर नहीं बदलेगा तब तक वर्क फंक्शन है नहीं बदलेगा। बट ये क्या हो गया? Ten W naught plus Half M V T square. बोल हाँ या ना? अब मैं इधर वाले को खाली करूं तेरे लिए, अब वहां देख तेरे सामने है, इधर आएगा डब्लू नोट, इधर क्या आएगा नाइन डब्लू नोट। ले पूरी बात कर तेरे लिए, half M V one square equal to W naught, half M V two square equal to nine W naught. ठीक है डियर, ले भैया एक को दो से डिवाइड कर ले, कलर चेंज कर ले, कलर चेंज कर दिया, ये कैंसिल आउट हो गए, ये कैंसिल आउट हो गए, ये तेरे सामने साफ साफ है V one upon V two equal to one upon nine, तो वन अपॉन थ्री। आंसर क्या आ गया भैया? वन अपॉन थ्री। बता कोई दिक्कत? विश्वास के साथ कह सकता हूं, अनुभव से कह सकता हूं, ये 26 जुलाई की प्रॉब्लम है। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो, ये हमारी बैटरी वेव की बहुत अच्छी प्रॉब्लम है। देखो यहाँ दो तीन बहुत अच्छे फॉर्मूले, डी ब्रोगली की वेवलेंथ, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य के फॉर्मूले होते हैं, बड़े अच्छे फॉर्मूले, ऊर्जा के फॉर्मूले होते हैं। देख डियर, एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है हमारे सामने कि E equal to S C upon lambda, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलो जी, एक अपन जानते हैं एस सी अपॉन लेमडा और E equal to क्या होता है, एम सी स्क्वायर भी होता है। आप सी से सी कैंसिल आउट कर दें तो ये तेरा क्या बन गया, H by lambda equal to M C. M C क्या हो गया, पी। सब क्या होता है, मास मल्टीप्लाई वेलोसिटी। तो अब दोस्तों यहां प्रकाश के वेग की बात करनी होगी, तो आपके सामने फॉर्मूला आ गया है कि P equal to H by lambda. बोल हाँ या ना? अब याद करो एक बहुत सुंदर फॉर्मूला है, एक मेरा बहुत सुंदर और मेरा प्रिय फॉर्मूला है, क्या, ध्यान दे मेरे साथ, E equal to half M V square. एक काम कर, एम से ऊपर मल्टीप्लाई कर, एम से नीचे मल्टीप्लाई कर, तो E equal to क्या आया, M square V square two M. M क्या होता है, एम वी क्या, पी। तो ये तेरे सामने सामने क्या आ गया, E equal to P square two M. यहां जगह नहीं है तो मैं यहां नोट कर लूं, तो तेरे सामने सामने क्या आ गया, P equal to root two M E नहीं आ गया क्या, P equal root है टू एम ई आ गया। ले तो इसको तो यहां पुट कर सकता है। तेरा ये जो लेमडा है, लेमडा क्या है, एच बाई पी है। तो दोस्तों पी का मान क्या आ गया, रूट है टू एम ई। क्लियर। ई क्या है, गतिज ऊर्जा। मैं सबको मिटा दूं तो मेरे सामने फॉर्मूला क्या आया, मेरा मास्टर फॉर्मूला आया lambda equal to H two M E. मैं सब कुछ लेकर रहा हूं भैया। ई क्या है, गतिज ऊर्जा। ऊर्जा बोल चाहे कार्य बोल, तो कार्य तू जानता क्या होता है, आवेश गुणा विभवांतर। बोला है ना, क्यू मल्टीप्लाई we. तो दोस्तों लेमडा इक्वल टू क्या आ गया, H M two Q V. ये ले यह है कि कोई क्यू चार्ज का पार्टिकल, एम मास का पार्टिकल वी वेलोसिटी से मूव करता है, तो दोस्तों लेमडा का फॉर्मूला होगा h upon root two M Q V. हाँ डियर, तो lambda equal to h upon root two M Q V. ये वी, सॉरी ये गलत बोल गया मैं, ये वी विभव है, ये वी हमारा विभव है, ठीक है डियर। तो ये सबसे प्यारा फॉर्मूला बना। तो फिर से आपके लिए इसको कर दूं, lambda equal to h two M Q V का अंडर the root. Proton है तो उसका एम क्यू आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन है तो उसका एम क्यू आ जाएगा, कोई भी पार्टिकल है, फोटोन का नहीं है रे ये, क्योंकि फोटोन का क्यू क्या होता है, जीरो। याद करो फोटोन का तो रेस्ट मास भी जीरो है और रेस्ट चार्ज भी जीरो है। ये फॉर्मूला फोटोन का नहीं है, फोटोन का तो एक ही फॉर्मूला है भैया, P equal to H by lambda. ये काम आएगा फोटोन में तो, ठीक है डियर। तो ये आपके सामने फॉर्मूला हो गया, बस बिठा दूं। अब आ जा तेरे प्रश्न पे, क्या कहता है, we one we to विभव से त्वरित एक प्रोटॉन एक ड्यूट्रॉन, लेमडा का अनुपात क्या है, root two is to one. तो कहता है we one we to का अनुपात क्या होगा भैया, आजा lambda equal to h root two M Q V. सीख ले सोल्व करना। सबसे पहले फॉर्मूला लिखो, फॉर्मूला लिखने के बाद कुछ चीजें कांस्टेंट होती हैं, तो अगला साफ साफ कह रहा है दोस्तों कि we one we to विभव से त्वरित है, प्रोटॉन और ड्यूट्रॉन है, लेमडा का रेशियो दिया हुआ है, we one we to का रेशियो निकालना है। तो देखो लेमडा के पीछे वन आएगा, एम के पीछे वन आएगा, क्यू के पीछे वन आएगा और दोस्तों वी के पीछे भी वन आएगा, क्योंकि we one we to तो आपको निकालनी है। एच कांस्टेंट है। अब आगे चलें, एक तो दोस्तों प्रोटॉन है जो तो वन एच वन होता है, एक ड्यूट्रॉन है जो वन एच टू होता है, ठीक है। अब हम आवेश तो प्रोटॉन का भी एक है और ड्यूट्रॉन का भी एक है, इसलिए चाहो तो क्यू के पीछे वन टू आप मत लगाओ। पर मास की बात करें तो दोस्तों प्रोटॉन के मास को एक कहोगे तो ड्यूट्रॉन के मास को आपको दो कहना पड़ेगा, उसको एक एम यू कह दो, उसको दो एम यू कह दो, बट वो एक ही बात है, एक को एम कह देंगे, एक को दो एम कह देंगे, वो आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो चीज को थोड़ा सा और मॉडिफाई करना चाहें तो अपन ऐसे लिखेंगे, अल्फा प्रोटॉन बटे alpha deuteron equal to root में दो उठा दो, जरूरत नहीं पड़ेगी, एम ड्यूट्रॉन क्यों उठा दो चाहिए, क्यों क्यों जो प्रोटॉन का है वो ड्यूट्रॉन का है, कोई दिक्कत नहीं है, वी ड्यूट्रॉन नीचे एम प्रोटॉन वी ड्यूट्रॉन, बोलो हाँ या ना, ठीक है डियर। आपके सामने इसका रेशियो दिया हुआ है, ये मिटा दूं तेरे लिए मैं, lambda P upon lambda D, lambda P upon lambda D क्या है भैया, root two is to one, okay dear. आजा एम डी, उसको तू टू एम कह दे, वी डी को क्या बोल दे, चल वी डी बोल दे, और इस एम पी को क्या बोल दे, एम बोल दे, और वी डी को क्या बोल दे, वी ये तेरा सॉरी सॉरी ये, ये प्रोटॉन, इसको वी प्रोटॉन बोल दे। देखिए इससे कैंसिल आउट हो गया। अब इधर दोस्तों ये रूट में है, स्क्वायर कर, तो जैसे स्क्वायर करेगा तो क्या बनेगा, two is to one, this is two V deuteron बटा वी प्रोटॉन. ठीक है डियर, ये इससे कैंसिल आउट हो गया, तो आपका आज रेशियो क्या आ गया, वन is to one. Ratio क्या आ गया डियर, वन is to one. ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन देखने में बहुत अच्छा है, एग्जाम में करीब करीब आता है, और इसके सारे फॉर्मूले आपको मैंने निकाल के बता दिए। फिर सुन लो, lambda equal to H upon root two M Q V. आया कहां से, पूरी बात हुई, गांठ बांध ले यार, आता है एग्जाम में। Thank you. आ जाओ दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन सेकंड जैसा ही है। देखो मास्टर फॉर्मूला क्या है, lambda H upon M two Q V. अब यदि इसको मैं इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट करूं और एग्जाम में तू सोचे मैं एच का मान भी रखूं और एम का भी रखूं और क्यू का भी रखूं और फिर निकालूं, कभी नहीं होने वाला है। तो दोस्तों इसको याद ही करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन के लिए बारह पॉइंट दो सात रूट वी इन अंगस्ट्रॉम, याद रखना पड़ेगा। यह बहुत बड़ा पॉइंट बनता रहा, पता नहीं इसने क्या पूछा मुझे नहीं पता। 12.27 का स्क्वायर दोस्तों 150 होता है, बारंबार चौवालीस सौ। कई बार पूछता हो एक इलेक्ट्रॉन को 150 वोल्ट से त्वरित किया जाए दोस्तों, जैसे 150 पुट करोगे ये कट जाता है, लेमडा का मान क्या आता है, एक अंगस्ट्रॉम आ जाता है। यह शानदार क्वेश्चन इसका, देख ले 150 कर, रूट कर 150 का, 12 को 12 से मल्टीप्लाई कर, 144 हो गया लगभग, बस ये मास्टर फॉर्मूला। अब तू सोच ये कैसे आया भैया, कैसे आया, एच का मान रख, एम का मान रख, कर गुणा भाग, 6 मिनट लगेंगी, इतनी तरह आधा टाइम तो पूरा जाए फिजिक्स का। तो lambda equal to electron 12.27 root V angstrom. अब अगला साहब कहता है, इसको बता दूं मैं, वो कहता है एक इलेक्ट्रॉन को कितने वोल्ट से त्वरित किया जाए कि आपकी लेमडा क्या हो जाए, पॉइंट पांच अंगस्ट्रॉम हो जाए। ले भैया ये पॉइंट पांच, ये तेरा बारह पॉइंट दो सात, ये तेरा रूट we. ठीक है डियर, अब अब सिंपल सी बात है यार, ये तेरा पॉइंट पांच है, इसको आगे गुणा भाग करेंगे अपन, तो गुणा भाग करेंगे तो देख मैं तुझे कहना चाहता हूं बात है, इसको ऐसे कर, इसको उठा पांच को, ये क्या हो गया तेरा पांच बटे दस हो गया, एक ही बात है, पॉइंट पांच by ten, one by two कर ले इसको, तो इसको तो वन बाई टू करेगा तो ये बारह पॉइंट दो सात रूट वी, ये दोस्त बारह को दो से गुणा कर क्या होगा चौबीस, फिर इसका स्क्वायर है तो 25 का स्क्वायर याद कर 625 होता है, 24 का स्क्वायर है ना वो 625 से कुछ कम आएगा, और 625 से तेरी, और भैया सारे 600 के आसपास के हैं, तो भैया एग्जैक्ट गुणा भाग करनी पड़ेगी, कोई रास्ता नहीं है, उसका स्क्वायर होगा 602.2। अब तेरे मेरे हाथ में नहीं है, एग्जाम में यदि 600 पे एक ही होता तो मैं सीधा कर देता, गुणा भाग करनी है। अच्छा क्वेश्चन हो गया। मुद्दे की बात कौन है इसमें दोस्तों? मुद्दे की बात यह है लेमडा इक्वल टू बारह पॉइंट दो सात बटे रूट वी अंगस्ट्रंग, और ये याद नहीं है तो माफी चाहता हूं, उस आदमी ने पूरी साल कोई पढ़ाई भी नहीं की है। Thank you. चौथा क्वेश्चन दोस्तों, एक्सरे। आप जानते हो एक्सरे की लेमडा मिनिमम का फॉर्मूला आप सब जानते हो क्या होता है, बारह हजार तीन सौ पिछहत्तर अपॉन वी अंगस्ट्रंग। लेकिन, लेकिन मोस्टली टीचर्स भी और बुक्स भी इसको बारह हजार चार सौ ही बोलती हैं वी अंगस्ट्रंग। एक बात सुनना बेटा, इस मैटर वेव में ये तीन चार डेटा है जो याद रखने हैं आपको, उसके अलावा मैटर वेव कुछ भी नहीं है। और डेटा याद नहीं है, प्रोटॉन का, इलेक्ट्रॉन का, न्यूट्रॉन का, एक अल्फा कण का है, ये चार डेटा जो मेरे हर साथी ने क्लास दिखा रखे हैं आपको, हो गया। तो लेमडा मिनिमम तीन सौ, रियल तो ये होता है तीन सौ पिछहत्तर तो लगभग, पर चार सौ काम लेते हैं। अब वो कहता है कि फिफ्टी किलो वोल्ट, तो वी का मान क्या पुट कर दो, फिफ्टी किलो वोल्ट पुट कर लो, तो ये बारह हजार चार सौ फिफ्टी किलो वोल्ट नहीं पचास हजार। देख लड़के, ऊपर बारह हजार है, नीचे पचास हजार है, बारह चौक अड़तालीस, एक बटे चार, एक बट्टा चार का मतलब पॉइंट दो पांच के आसपास है, तो पॉइंट दो पांच ये आंसर होगा तेरा। अब ये सीधा करना होता है एग्जाम में से, पूरी गुणा भाग नहीं होती है, समझ रहा है? बारह हजार, देख बारह हजार है, नीचे पचास हजार है, बारह चौक अड़तालीस हजार हो गया, तो एक बट्टा चार आ गया, पॉइंट टू फाइव आ गया, आंसर आ गया। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पांच पे आने से पहले, एक्सरे पे जाने से पहले मैं थोड़ा सा आपको एक चीज बता देता हूं। एक्सरे में एक्चुअल में क्या होता है, एक हाई एनर्जी का इलेक्ट्रॉन होता है जो जाके लक्ष्य पे टकराता है और वहां एक घटना घटती है, उसको एक्सरे कहते हैं। दो बात सुनो, यहां दो प्रकार के स्पेक्ट्रम बनते हैं, एक का नाम है सतत, एक का नाम है अभिलाक्षणिक, कंटिन्यूस और कैरेक्टरिस्टिक कर्व है। गांठ बांध ले, सतत स्पेक्ट्रम है वो उसके एटॉमिक मास पे डिपेंड करता है। Continuous spectrum depends on atomic mass. One is characteristic curve, अभिलाक्षणिक curve है जो दोस्तों डिपेंड करता है उसके एटॉमिक नंबर पे। क्लियर? यहां एक मोजले का नियम है। मोजले का नियम दोस्तों ऐसे बनता है, root nu equal to A Z minus B. Root nu frequency है, ए और बी कांस्टेंट है, जे उसका, जेड उसका एटॉमिक नंबर है। अब ए कांस्टेंट है, जेड माइनस बी को अपन बी को इग्नोर करके इसको अपन यू भी लिख सकते हैं, root nu directly proportional Z. आप थोड़ा इसका स्क्वायर कर लो तो आप जानते हो न्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होगा, जेड स्क्वायर। दोस्तों जहां न्यू लिखा होता है वहां आप एक बटा लेमडा लिख सकते हो, एक ही बात होती है, न्यू और लेमडा इनवर्स होते हैं। तो आपके सामने सामने जेड या लेमडा इनवर्सली प्रोपोर्शनल दोस्तों क्या आ गया, Z square. Lambda inversely proportional क्या आ गया, जेड स्क्वायर। तो ये आपका इसका फर्स्ट आंसर आ गया। ये किसका नियम है, ध्यान जाओ क्लास का, मोजले का नियम है। याद करो, स्पष्ट पता लग रहा है, लेमडा बोलो, फ्रीक्वेंसी बोलो, ये सब एनर्जी है। भाई फोटोन एनर्जी क्या होती है, या तो E equal to H nu है या equal to S C by lambda है। तो डियर वो एनर्जी है, ठीक है।
थोड़ी सी बात को लिंक करूं, केमिस्ट्री में आ जा। एक टॉपिक होता आवर्त सारणी, पीरियोडिक टेबल। तो जो मॉडर्न केमिस्ट्री में टेबल है, याद कर, पुराने टेबल का आधार क्या था? एटॉमिक मास, परमाणु भार। जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसका बेस कौन है? एटॉमिक नंबर, परमाणु क्रमांक। और दोस्तों इसकी खोज कहां से हुई थी? मोजले के नियम से हुई थी। तो हकीकत देखा जाए, शायद मैं सही बोल रहा हूं, आधुनिक टेबल जो है उसका कौन है उसका मूल बताने वाला? मोजले है। ये दोस्तों मोजले का नियम है। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसको पढ़ते मुझे के अल्फा दिखाई दे रहा है। चलो क्वेश्चन से बाहर आ जा भैया, ये बताऊंगा पहले मैं। देखो डियर, एटॉमिक स्ट्रक्चर में ऐसे लेयर होती हैं, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिर ऊपर dash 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 infinity. ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये आपकी इंफिनिटी। दोस्तों इसमें लाइमन आती है, या बामर है, या पाश्चन है, या ब्रैकेट है, वो सबको आता है। बट इसमें एक बात और भी है, इसको के कहते हैं, इसको एल कहते हैं, इसको एम कहते हैं, इसको एन कहते हैं। तेरे को चार बात याद रखनी होंगी, के एल एम एन याद रख, एक क्रम याद रख के एल एम एन, और एक क्रम याद रखना पड़ेगा अल्फा बीटा गामा डेल्टा। गांठ बांध ले इसको। यदि कोई इलेक्ट्रॉन या यहां से यहां जंप लगाता है, दो से एक में जंप लगाता है, तो दोस्तों इसको हम कहेंगे के अल्फा। तो के अल्फा का मतलब एन वन का मान तो वन है और एन टू का मान टू है। के का मतलब N one one, N two two. और दोस्तों यदि ये यहां से यहां जंप लगाता है तो इसको ऊपर क्या कहेंगे? के बीटा। ओ पुत्र, एन वन का मान तो फिर वन है और एन टू का मान क्या हो गया? थ्री। बात नहीं पड़ गई, ले थोड़ा कलर चेंज कर दूं। और यदि दोस्तों ये सपोज करो, देखो यहां से यहां जंप लगा रहा है, तो बताओ क्या नाम है? जंप किसमें लगा रहा है? सेकंड में, तो कौन होगा? एल। ठीक अगले को क्या कहेंगे? अल्फा, उसके अगले को बीटा। तो दोस्तों ये एल बीटा है। समझ, देख फर्स्ट को के कहते हैं, सेकंड को एल कहते हैं। एल तो हो गया, अब ठीक अगले से कूदे तो कौन है? अल्फा, उससे अगले कूदे कौन है? बीटा। तो एल बीटा, तो एल बीटा का एन वन तो क्या हो गया? दो, और एन टू क्या हो गया? चार। बात पकड़ा तेरे, ये एनर्जी लेवल, इसको बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक कर्व, अभिलाक्षणिक वक्र बोलते हैं इनको, के अल्फा के बी। तो याद कर ले K L M N alpha beta gamma delta, याद हो गया, एग्जाम में बहुत बार आता है। ओके thank you. अब तू खुद सोच, मैंने तेरे को पूरा समझा दिया ना, तो तेरे को कहीं दिक्कत नहीं। साफ कहता है इतनी लेमडा तरंग दैर्ध्य के टंगस्टन पे के अल्फा रेखा इमिट होती है, तो इस परमाणु के लिए के व एल के बीच का ऊर्जा अंतराल बता। देख डियर, क्यों दिमाग लगा रहा है यार, के अल्फा, के अल्फा का मतलब ये रहा, सेकंड से फर्स्ट में आया है, सेकंड से फर्स्ट में ये एक फोटोन जंप करवा रहा है, फोटोन जंप करवा रहा है तो हम सब जानते हैं दोस्तों ई की वैल्यू क्या होगी, डेल्टा ई बोलते क्या फर्क पड़ता है, डेल्टा ई इक्वल टू क्या है, एस सी बाई लेमडा। पता कहां दिक्कत है यार, delta E equal to S C by lambda. तो लेमडा तेरे को दोस्त दिया हुआ है, तेरे को क्या निकालना है, केवल इसका डेल्टा ई निकालना है। अच्छा एनर्जी का डिफरेंस निकालना है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो भैया एच की वैल्यू पुट कर ले, सी की वैल्यू पुट कर ले, लेमडा की वैल्यू पुट कर ले। अब आंसर दिए हुए हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो 1.6 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस 19 divide कर दे, वो चेंज किसमें हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ये सारी वैल्यू पुट करेगा दोस्त, तो इसका आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है 59 kilo electron volt, 59 kilo electron volt. ये गुणा भाग करके मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूंगा। Delta E equal to S C by lambda. H की वैल्यू जानता है तू, 6.64 multiply 10 to power minus 34। C क्या होता है, 3 मल्टीप्लाई 10 टू पावर 8, लेमडा एरा 0.021। ये एन का जानता है, नैनोमीटर स्मॉल है ना, तो इतना तो जानता है यार, सेशन एंड हो रहा है, इन सब वैल्यू पुट कर दे, आंसर आ गया 59 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ओके, मूल बात क्या थी, delta E equal to S C by lambda. Okay thank you. ये दोस्तों न्यूक्लियर फिजिक्स का एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहां एक शब्द काम आएगा, मास डिफेक्ट्स, द्रव्यमान क्षति, ऊर्जा से द्रव्यमान और द्रव्यमान से ऊर्जा। ये दुनिया की रीत है कि मास ना नष्ट होता ना पैदा होता है, ऊर्जा नष्ट होती है ना पैदा होती है, ये केवल अपना रूप चेंज करते हैं। Mass formula E equal to M C square. इस प्रश्न में क्या होगा सुनो, प्रश्न क्या छोड़ो, वो क्या कहता है मैं आपके लिए पूरी बात करूं। ये कहता है one S two plus one S two मिलके एक अल्फा पार्टिकल बनाएंगे और एक क्यू ऊर्जा निकालेंगे। दोस्तों कॉमन सेंस की बात है, इधर का मास ज्यादा है, इधर का मास कम है, तो जो मास कमी हुई, जो मास में डीके हुआ, जो मास डिफेक्ट हुआ, वो किसमें चेंज हो गया, एनर्जी में। और ये पूछता भैया बताओ क्यू का मान क्या है, तो दोस्तों इस सीधा सा फॉर्मूला होता है E equal to delta M C square. एक तो गांठ मान ले भैया ये। अब डेल्टा एम क्या है, डेल्टा एम दोस्तों मास डिफेक्ट है, तो मास डिफेक्ट क्या होगा, लेफ्ट साइड का मास माइनस राइट साइड का मास। और देखो मजाक से लगते क्यों देता, सब कुछ दिया हुआ है, लेफ्ट साइड का मास दिया हुआ है, राइट साइड का मास दिया हुआ है, इसका डिफरेंस करना है। तो अपन क्या करें, देखो दोस्तों टू मास, इसको अपन बोलते हैं ड्यूटेरियम, दो से क्यों, जो इसका है वो इसका रहेगा, minus mass of alpha particle. बोल बोल मल्टीप्लाई कौन है, चलो अपने डेल्टा निकाल लूं तेरे लिए मैं, ये मैं तेरे लिए डेल्टा निकाल, उसको भूल जा फॉर्मूले को एक बार, डेल्टा निकालूं तेरे लिए मैं, ठीक है, ये इसको मिटा दूं तेरे लिए मैं, पूरा कर दूं तेरे गुणा भाग कर दूं। तो delta M equal to two mass of deuterium कितना रहा भैया, 2.014। ये किसमें है, एमयू में है, एटॉमिक मास यूनिट में होता है, यू का मतलब फिक्स है, माइनस एम अल्फा कितना डियर, 4.0024। बोल हाँ या ना, दो से गुणा कर दिया, माइनस इसको कर दिया, तेरे लिए पूरा कर रहा हूं भाई, इसको दो से मल्टीप्लाई कर, ये कितना हुआ आठ, ये तेरा दो, ये तेरा जीरो, ये तेरा चार, माइनस चार पॉइंट जीरो जीरो दो चार। देख भाई कोई गुणा कुछ गड़बड़ नहीं हो जा रहा है, ये कई बार हो जाता है, ये एट, ये टू, ये जीरो, ये फोर, ये four point zero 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 two four, ठीक है डियर। ये तेरे सामने क्या है फोर पॉइंट जीरो टू एट, ये तेरा इसका क्या आ गया, मास डिफेक्ट आ गया। एक बात और याद कर ले, यदि कहीं एक एमयू का मास डिफेक्ट होता है तो उससे एनर्जी निकलती है 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसके लिए तेरे को कहीं दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, पहले सुन गांठ मार याद, और ये याद नहीं है तो नमस्कार, तैयारी छोड़ दी NEET की भैया। फिर एक एमयू मास डिफेक्ट जहां भी कहीं होगा तो वहां एनर्जी डेवलप होगी 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। दोस्तों आपके सामने है, इसमें जो मास डिफेक्ट हो रहा है, जो डिफरेंस आएगा उसको 931 से मल्टीप्लाई कर देना, ये दोस्तों लगभग आपका आएगा 24 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। मैंने पूरा तेरे लिए गुणा भाग किया है, कहीं इसमें आप पैनिक नहीं हो, आप इस फॉर्मूले की जरूरत नहीं पड़ती मेरे को, मुझे याद सीधा, मैं इसकी बात नहीं करूंगा, मैं तो सीधा मास डिफेक्ट निकाल लूंगा। वो किसमें दिया हुआ मुझे, यू का मतलब एमयू है, ये यूनिट जो दी हुई है ये ऑलरेडी एमयू, इसका मतलब एमयू के अंदर ही है, ये ये एटॉमिक मास यूनिट के अंदर होती है, एटॉमिक मास यूनिट। दोस्तों मास डिफेक्ट निकाल दिया, उसको सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे 931 से, आंसर आएगा 24 mega electron volt. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8 ये आपका आ गया रेडियो एक्टिविटी पे। बिना रेडियो एक्टिविटी NEET होती नहीं है भाई। तो साहब कहता है एक रेडियो एक्टिव पदार्थ में अल्फा बीटा इमिशन के लिए औसत आयु, देखो दो शब्द होते हैं, हाफ लाइफ और एवरेज लाइफ, दो शब्द इस Topic में, हाफ लाइफ और average life. T alpha T beta है, इस पदार्थ में एक साथ अल्फा बीटा निकालें कोई दिक्कत नहीं भैया, एक साथ अल्फा बीटा निकालो ना दोस्तों तो सिंपल लेमडा निकाल लो यार, lambda alpha plus lambda beta, alpha का डीके भी हो रहा है, बीटा का डीके भी हो रहा है, लेमडा क्या डीके कोएफिशिएंट है, तो lambda equal to lambda alpha plus lambda beta. वो लड़के याद कर रहे हैं, टी एवरेज जो है वो एक बट्टे लेमडा होता है, और टी हाफ जो है याद कर याद कर वो six point six nine three upon lambda होता है। भूल गया क्या? टी एवरेज है वन अपॉन लेमडा है, this is औसत आयु, this is half life, point six nine three by lambda होता है। बस ये ले तेरे सामने हो गया, ये रिजल्टेंट कर दे तो वन बाई टी, ये तेरे सामने one by T alpha plus one by T beta. अरे प्रतिरोध जोड़ते ना पैरेलल को हो गया ना यार, उल्टा करेगा तो T alpha multiply T beta upon T alpha plus T beta, ये ले तेरे सामने आंसर आ गया दोस्तों। यहां एक बात सुन ले भाई, ये एक बहुत प्यारी बात आ गई है, T average equal to one by lambda, T half equal to point six nine three upon lambda. ये बहुत अच्छा रिलेशन है भैया, आगे बहुत काम आए क्वेश्चन में मेरे को। एक टी हाफ लाइफ है, एक आपकी औसत लाइफ है। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 9 को पढ़ने से पहले एक डेटा आपको याद करना, मन करना इस मॉडर्न खेल डेटाओं का है। एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन, जो जानते हो एक दूसरे के पार्टिकल और एंटी पार्टिकल होते हैं। जब ये दोनों मिलते हैं तो नष्ट होते हैं। एक बहुत बड़ा पॉइंट कर रहा हूं यहां मैं। ये जब दोनों मिलते हैं नष्ट होकर जो एनर्जी का एक फोटोन निकालते हैं, वो फोटोन होता है दोस्तों 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन का जो मास डिफेक्ट है ना, उससे एनर्जी कन्वर्ट होती है ना, वो होती है 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। याद रखना पड़ेगा आपको। बस अब आ जाओ। ये कहता है कि 2.42 का इसने एक फोटोन डाला, तो देख डियर 2.42 के फोटोन में 1.02 जो है वो तो दोस्त तेरी चेंज हो गई, वो तो कंजप्शन होगी पेयर प्रोडक्शन में, बाकी कितनी बच गई 1.4। अब 1.4 तेरी डिवाइड हो जाए दोनों दोनों में, आधी आधी इलेक्ट्रॉन में और आधी पॉजिट्रॉन में, कितनी 0.7 ए, ये आंसर आ गया 0.7 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो कहता है प्रत्येक कण की गति ऊर्जा क्या है। बात नहीं पड़ी, फिर सुन ले ईमानदारी से। इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन का जो पेयर प्रोडक्शन होता है उससे एनर्जी जो कंजर्वेट होती है, एनर्जी बनती है, वो होती है 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। या यूं कह दूं, मुझे करना है पेयर प्रोडक्शन, मुझे इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन निकालने हैं, तो मुझे कहीं से भी 1.02 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी देनी होगी। मैंने दे दी 2.42, तो 1.02 खर्च कहां होगी पेयर प्रोडक्शन में, कितनी बची 1.4, वो आधी आधी डिवाइड हो जाएगी। सिंपल अप्रोच है, 0.7 mega electron volt. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 10, ये हमारी बामर श्रेणी, लाइमन श्रेणी, थोड़ी बात करें इसके बारे में, आ जाओ। वो कहता है बामर श्रेणी की न्यूनतम और अधिकतम लेमडा क्या है, पेज खाली कर भाई, आ जाओ। देखो डियर, फर्स्ट में कूदता तो कौन बनती है, लाइमन, सेकंड में तो बामर, तो ये फिक्स हो गया। बामर का एन वन तो क्या होता है 2। अब देख डियर, कलर चेंज कर ले, ठीक अगले से कूद के आता है तो इससे कम एनर्जी का फोटोन नहीं निकल सकता, ध्यान देना, इससे कम एनर्जी का फोटोन नहीं निकल सकता, तो लेमडा इससे ज्यादा नहीं हो सकता, क्योंकि एनर्जी लेमडा एक दूसरे इनवर्स होती है। तो लेमडा मैक्सिमम के लिए एन टू का मान क्या हो गया 3। और मैक्सिमम एनर्जी कहां से आएगी, अनंत से, इससे ज्यादा एनर्जी नहीं आ सकती, यानी इससे कम लेमडा नहीं आ सकता। तो लेमडा एन वन तो वही 2 रहेगा, तो लेमडा मिनिमम के लिए एन टू क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी।
बोल हाँ या ना? लाइमन यहां पर होता है, बामर है, तो बामर का एन वन टू होगा। अब आप देखो ठीक अगले से कूद के आए, इससे कम एनर्जी का डिफरेंस नहीं हो सकता, तो इससे ज्यादा लेमडा नहीं हो सकता। तो लेमडा मैक्सिमम के लिए बामर में, किसमें? बामर में एन टू का मान क्या होगा? थ्री। और अनंत से कूद के आए, उससे ज्यादा एनर्जी नहीं हो सकती, तो उससे कम लेमडा नहीं हो सकता। वो लेमडा मिनिमम क्या हो गया आपका? इन्फिनिटी। बस अब जरा आप क्वेश्चन में आ जाओ भैया, आ जाओ। क्वेश्चन क्या कहता है डियर? ये इनको मिटा दूं तेरे लिए मैं। अब अगला साहब कहता है बामर श्रेणी की न्यूनतम व अधिकतम लेमडा। आजा डियर, अब हम सब जानते हैं भैया फॉर्मूला क्या होता है, एक बट्टा लेमडा होता है, ध्यान ना, R N one square minus N two square. थोड़ा सा लंबा है पर करूंगा बोर्ड पे। आजा दोस्त, लेमडा मिनिमम, आजा लेमडा मिनिमम। बामर लगाना जरूरी नहीं है कि बामर बामर है, इसलिए बामर से लेमडा मिनिमम are. बोल भाई एन वन का मान तो क्या है, दो दूनी चार, लेमडा मिनिमम क्या है, अनंत है, तो जीरो हो जाएगा। बोल हाँ या ना? तो तेरे सामने सामने ये तो क्या आ गया, आर बाई फोर आ गया। बोल आया कि नहीं आया? तो तेरे सामने सामने लेमडा मिनिमम का मान तो फोर बाई are हो गया। मिटा दूं, ए मिटा दिया। अब तू चल लेमडा मैक्सिमम, तो one by lambda maximum R, N one की वैल्यू क्या है, दो का स्क्वायर चार, एन टू क्या है, तीन का स्क्वायर नौ। ओके डियर, यहां थोड़ी सी कुछ लोग गलती करते हैं कई बार दोस्तों। नौ चौक छत्तीस, कितनी बार भाग गया, नौ बार, कितनी बार गया, चार बार, ये कितना बचा रहा है, five R upon thirty six. ये कौन है, लेमडा मैक्सिमम, वो है लेमडा मिनिमम। अगला साहब कहता है मिनिमम और मैक्सिमम का रेशियो बताओ। ठीक है डियर, ए लेमडा मिनिमम अपने यहां नोट करूं अलग से एक बार तेरे लिए, रट्टा नहीं मारना पड़े तेरे को। लेमडा मिनिमम क्या है, फोर बाई are. बस अपने को क्या चाहिए डियर, लेमडा मिनिमम, ए ये ले lambda minimum upon lambda maximum. तो देख what is lambda minimum, चार बटे आठ। What is lambda maximum, तो लेमडा मैक्सिमम है छत्तीस बटे पांच आर, छत्तीस अपॉन फाइव are. देख आर से आर काट दे, इसको काट दे इससे, नौ चौक छत्तीस, आंसर क्या आ गया, पांच बट्टे नौ। आंसर क्या आ गया, पांच बट्टे नौ। देख डियर कहीं जल्दीबाजी मत कर, जल्दीबाजी में कोई काम नहीं होता, बिगड़ता है। तेरे को बामर का पता होना चाहिए, लाइमन का पता होना चाहिए, ठीक अगले से आता है वो एनर्जी मिनिमम है, लेमडा मैक्सिमम है, अनंत से आता है लेमडा मैक्सिमम है, एनर्जी मैक्सिमम है, लेमडा मिनिमम है। Okay thank you dear. Question number eleven, इस प्रश्न को करने से पहले एक मेरा फंडा है, सीढ़ी चढ़ना, और सीढ़ी उतरना। एक हाफ लाइफ को मैं एक सीढ़ी बोलता हूं, ये मेरा एक बड़ा कॉन्सेप्ट है, देखना बहुत काम आएगा। चलो जी मैं क्वेश्चन शुरू करता हूं। अगला कहता था activity of a sample 64 multiply 10 to power minus five curie. किसी समय सक्रियता चौसठ है, इसको भूल जाओ, पावर को भूल जाओ। हाफ लाइफ is 3 day, 3 दिन अर्ध आयु, एक सीढ़ी कितने दिन की है? 3 दिन की। तो वो कहता है activity becomes 5 multiply 10 to power minus six curie कितने दिन बाद होगी? 5 multiply 10 to power 6 curie कितने दिन बाद होगी? अब इसमें चक्कर पड़ता है दोस्तों, आप 64 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस फाइव पे हो, ठीक है डियर, और यहां से आपको लाना है, तो यहां से आपको लाना दोस्तों 5 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस सिक्स। एक काम करो, 10 से ऊपर मल्टीप्लाई करो, 10 से नीचे मल्टीप्लाई करो, क्यों पावर को मैं चेंज नहीं करना चाहता दोस्त। तो 5 upon 10 multiply 10 to power minus five, यूं कह सकता हूं दोस्तों point five multiply 10 to power minus five पे लेके आना है। दोस्तों मैं कहने का मतलब है कि मुझे 64 से चलते चलते इसको पॉइंट फाइव पे लेके आना है, यह है तरीका। डांस बैठ जा क्लास। 64 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस फाइव को 5 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस सिक्स तक लाना नहीं, पावर को साइड में करने के लिए दोनों सेम पावर कर ले। इसकी दोस्तों 10 से मल्टीप्लाई कर दिया, 10 से मल्टीप्लाई कर दिया, it becomes 10 to power minus five, तो ये 10 बच गया, ये point five multiply 10 to power minus five, power को साइड में कर देंगे पर। तो कहने का अर्थ 64 से तेरे को पॉइंट पांच पे आना है, कितनी सीढ़ियां उतरना है, बोर्ड खाली करना, कितनी सीढ़ी उतरेगा, आजा 64 पे है, एक सीढ़ी उतर, 32 पे आएगा उतर, 16 पे आएगा उतर, 8 पे आएगा उतर, 4 पे आएगा उतर, 2 पे आएगा उतर, 1 पे आएगा, पॉइंट पांच पे आएगा। ये तेरी सारी सीढ़ियां हो गई। गिन ले, एक सीढ़ी, दो सीढ़ी, तीन सीढ़ी, चार सीढ़ी, पांच सीढ़ी, छह सीढ़ी, सात सीढ़ी, सात सीढ़ी बाद आ जाएगा एक सीढ़ी 3 दिन की, सात इक्कीस, क्वेश्चन आ जा, सात इक्कीस ये आंसर आ गया। ये इसका दोस्त जवाब, भले बड़ी बात है, समझ रहे हो। चौसठ से पॉइंट फाइव तक आना था, तो चौसठ से पॉइंट फाइव, बत्तीस, सोलह, ऐसे आधे आधे करते करते कहां तक आए रहे, पॉइंट फाइव तक। सीढ़ियां कितनी हो गई थी, 7। एक सीढ़ी कितने की थी, 3 दिन की, सात तीन इक्कीस। शानदार। ऐसे कहीं ऊपर जाना हो सीढ़ी चढ़ जाओ, नीचे आना हो सीढ़ी उतर जाओ, एक सीढ़ी बोले तो एक half life. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12 जो है वो देखा जाए तो न्यूक्लियर फिजिक्स का बहुत शानदार क्वेश्चन है। क्वेश्चन को देखने से पहले बात सुन ले, यदि कहीं भी एक एमयू का मास डिफेक्ट होता है तो 931, 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी पैदा होती है। अगला क्या कह रहा है, हीलियम नाभिक के द्रव्यमान क्षति इतनी है। वो कहता है हीलियम का न्यूक्लियस जब बनता है, जब दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन मिलके हीलियम का न्यूक्लियस बनाते हैं तो point zero three zero three M U का मास डिफेक्ट होता है। भाई साहब मैं बुद्धि लगाऊंगा नहीं, मैं इस 931 को पॉइंट जीरो थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई करता हूं, मुझे दोस्तों लगभग याद है इसका आंसर आता है 28 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
फिर कहता है प्रति न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी, तो भाई 4 का भाग दे दे, क्योंकि ये तो 4 न्यूक्लियॉन्स के लिए है, 4 नाभिकीय कण है, 2 न्यूट्रॉन 2 प्रोटॉन, प्रति न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी, तो आप इसको 4 से डिवाइड कर दो तो दोस्तों ये 7 चौक अट्ठाईस, लगभग इसका आंसर क्या आएगा आपका 7 आएगा। इसको आप याद भी कर सकते हैं कि हीलियम नाभिक के निर्माण में जब 2 न्यूट्रॉन और 2 प्रोटॉन मिलकर नाभिक का निर्माण करते हैं तो ऑलमोस्ट 27 कुछ 28 कह सकते हैं, 28 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी बनती है। फिर if you want per nuclear binding energy, तो दोस्तों नंबर ऑफ न्यूक्लियंस से डिवाइड कर दो। आप जानते हो हीलियम में न्यूक्लियंस कितने होते हैं, 4 होते हैं, 7 चौक अट्ठाईस, ऑलमोस्ट 7 के आसपास आंसर आ गया आपको। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 13 जो है ना, इसको भी करने के अलग अलग साथियों के अलग अलग तरीके हैं, पर मेरा एक अलग तरीका अपना। क्या तरीका है कि दोस्तों ये 90 एक्स 200 इक्वल टू 80 वाई एक सौ अड़सठ। देखो जी, यहां अल्फा निकलेगा या बीटा निकलेगा और गामा हमेशा निकलेगा, अल्फा निकलेगा या बीटा निकलेगा या दो निकलेंगे, लेकिन याद करो हर अल्फा के बाद एक गामा निकलता है, हर बीटा के बाद एक गामा निकलता है। गामा क्या है? देखो किसी बंदूक से गोली निकलती है ना, तो पीछे बंदूक की नली से धुआं निकलता है ना, बंदूक से गोली निकलती है, वैसे एटम से जब कोई पार्टिकल निकलता है कुछ गर्म होता है, गर्म होता है तो वो धुएं के रूप में, ऊर्जा के रूप में एक फोटोन निकालता है। गामा फोटोन ऑफ एनर्जी का फोटोन है। हर अल्फा के बाद एक गामा, हर बीटा के बाद एक गामा। सुनो, अल्फा बीटा रोज निकले जरूरी नहीं है, लेकिन जितने अल्फा और बीटा निकलेंगे उतने आपके गामा निकलेंगे। अब तू जानता है कहीं अल्फा निकलता है ना तो एटॉमिक नंबर में 2 की कमी आती है, एटॉमिक मास में 4 की कमी आती है। बीटा निकलता है तो एटॉमिक नंबर में तो 1 की वृद्धि होती है और एटॉमिक मास में कोई कमी नहीं होती है। गामा क्या है, ना उसका मास है ना उसका चार्ज है, तो कहीं कमी नहीं आती। बात पकड़ी तूने, गामा से कोई चेंज नहीं हुआ, बीटा से केवल एटॉमिक नंबर बदला, अल्फा से एटॉमिक नंबर भी बदला और एटॉमिक मास भी बदला। तो एटॉमिक मास केवल किसने बदला रहा है? अल्फा ने। बस मैं स्टार्ट यहां से करता हूं, 200 से 168 पे आया तो मेरे 32 की कमी हो गई। भाई साहब बिना पंडित जी को पूछे अल्फा का मान 8 कर देंगे, 8 चौक 32, 8 अल्फा निकले तो नीचे कमी होनी चाहिए 16 की, 8 दूनी 16, पर दोस्तों कमी किसकी हुई? 10 की। इसका मतलब दोस्तों 6 बीटा निकल गए तो गामा तेरे 14 हो गए। तरीका ये होता है इसका भाई। आंसर ये क्या है? 8 अल्फा 6 बीटा, 8 अल्फा 6 बीटा, ये आंसर है तेरा। ध्यान सुन ले, ध्यान बैठ जा। बीटा से कभी स्टार्ट मत करना, क्योंकि बीटा एटॉमिक नंबर चेंज करता है बट अल्फा भी एटॉमिक चेंज करता है। हमें क्या पता क्या, लेकिन एटॉमिक मास केवल कौन चेंज करता है? अल्फा। इसलिए इस प्रकार की प्रॉब्लम हमेशा स्टार्ट एटॉमिक मास से होंगी। दोस्तों 32 की कमी हुई, चार होते हैं एक अल्फा में, आठ चौक बत्तीस, आठ अल्फा निकले, आठ अल्फा निकल गए तो नीचे वह सोलह की कमी करेगा, तो कमी किसकी हुई, दस की, इसका छह की वृद्धि होगी क्योंकि एक बीटा एक की वृद्धि करता है, छह बीटा हो गए। ओके थैंक यू दोस्तों। फिर से कुछ न्यूक्लियंस मिलके एक नए न्यूक्लियंस का निर्माण कर रहे हैं, वही मास डिफेक्ट। अगला साहब कहता है एक तारा है, उसके कोर मतलब उसके आभामंडल में हीलियम को ऑक्सीजन चेंज करना है। देख डियर, हीलियम क्या होता है, two E four equal to आठ ओ सोलह। ये कब होगा रे, जब इसको चार से गुणा करेंगे प्लस क्यू, ये बैलेंस तो करना पड़ेगा ना अपने को, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह। अब वही बात, मास डिफेक्ट निकाल ले। मास डिफेक्ट, तो मास क्या होता है, लेफ्ट का मास माइनस राइट का मास। ओके, अब जा कितना हीलियम का मास, ये रहा 4.0026 माइनस इसका मास कितना है 15.9994, और ये सब किसमें है, एएमयू में है। अब देख भाई, आगे मैं गुणा भाग नहीं करूंगा, इनका अंतर निकाल ले, जो डिफरेंस आएगा उस डिफरेंस को 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से मल्टीप्लाई कर दे, बता हाँ या ना, क्योंकि एक एमयू कहीं मास डिफेक्ट हो जाता है तो 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा निकलती है। इसका मास डिफेक्ट निकलेंगे, उसको 931 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो गुणा भाग मन करके देखी है दोस्तों, इसका मास डिफेक्ट आया है 0.011 मल्टीप्लाई 931, तो दोस्तों लगभग मेरे हिसाब से 10 के आसपास आएगा। आंसर है 10.24 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फिर सुन लो डियर, बहुत इजी क्वेश्चन है, सब वैल्यू दी होती हैं, आपको केवल कैलकुलेशन करनी है यार, इससे आसान क्वेश्चन नहीं है कोई, बट ये पता होना चाहिए एक एम यू बराबर नौ सौ इकतीस mega electron volt. Okay thank you. हाँ डियर, तो क्वेश्चन नंबर आपका 15। आप जानते हैं दोस्तों रेडियो एक्टिविटी का एक सबसे कॉमन फॉर्मूला होता है N equal to N naught E की power minus lambda T. N naught initial active nucleus की संख्या, लेमडा डीके कांस्टेंट, एन क्या है, टी समय बाद बचे हुए एक्टिव न्यूक्लियस की संख्या, एन नोट प्रारंभिक सक्रिय परमाणु की संख्या, लेमडा छह नियतांक, एन क्या है, टी समय बाद, हमें नहीं पता टी क्या है, टी समय बाद बचे हुए सक्रिय परमाणु की संख्या। आजा अगला क्या कहता है, एक एक्स वन है, एक एक्स टू है, एक का डीके कांस्टेंट फाइव लेमडा है, एक का लेमडा है। प्रारंभ में नाभिक की संख्या समान है तो एन नोट दोनों क्या है, समान है। कितने समय पश्चात एक्स वन एक्स टू का ratio one is to one upon E हो जाएगा। देख लड़के, तो ऐसा कर इसको N equal to N naught E की पावर माइनस फाइव लेमडा टी। दूसरा इसको एन वन बोल दे, इसको एन टू बोलना पड़ेगा अपना, ना, एन नोट ई की पावर माइनस लेमडा टी। इसमें देख इसका भाग दे तो this equal to one upon E. मैं नहीं कह रहा हूं, अगला कह रहा भैया। एन वन एन टू क्या है, बचे हुए परमाणु की एक्टिव एटम संख्या, वो अगला खुद क्या कह रहा है वन बाई ई। बस ये ले, तो तेरे सामने ये कैंसिल आउट हो गया। ये ई की पावर क्या भाई फाइव समझ ले यार, ये माइनस फाइव लेमडा टी है, ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो क्या बचेगा, minus four lambda T equal to क्या है, ई की पर माइनस वन। हटा दो यार, four lambda T equal to one. आपको क्या चाहिए भैया, आपको क्या चाहिए, कितने समय पश्चात टी चाहिए, तो ये ले one upon four lambda T equal to one upon four lambda. तो ये देखो जेल तो देखा जाए तो एक ही फॉर्मूला है, इस टॉपिक का मास्टर फॉर्मूला यही है, N equal to N naught E की पावर माइनस लेमडा टी है। इसके बाद ही सारे फॉर्मूले बनते हैं, मूल फॉर्मूला है, मूल चाबी इसके। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 16 मेरा फिर वो क्वेश्चन आ गया सीडी वाला, सीढ़ियां उतरना मुझे यहां। अगला कहता है कौन सा कथन सही है, अर्धायु क्या है, एक माह है। वो कहता है सात बट्टे आठ, तीन महीने बाद सात बट्टे आठ भाग बचेगा, चार महीने बाद ये बचेगा, तो पूर्ण विघटित, सुनो पूर्ण विघटित तो आप जानते हो हमेशा कब होता है, अनंत टाइम पे होता है, ये गांठ मान लो। साफ कहता है रेडियोएक्टिविटी कि अनंत समय के बाद उसका पूर्ण विघटन होगा, तो ये तो कभी हो नहीं सकता। तीन महीने के बाद इतना बच जाएगा, क्या बच जाएगा, तो डियर मैं यहीं कर दूं, देख तेरे पास सपोज कर तेरे पास कोई पदार्थ एक है, ठीक है, एक सीडी के बाद वो कितना बचेगा, एक बट्टा दो, फिर एक सीडी के बाद कितना बचेगा वो एक बट्टा चार, फिर वो कितना बचेगा एक बट्टा आठ। एक सीडी, दो सीडी, तीन सीडी, तीन सीडी का मतलब एक मंथ, तो तीन, तीन सीडी होगी, तो तीन सीडी बाद एक बटा आठ बचा, एक बटा आठ बचा, इसका मतलब सात बटे आठ डीके हो गया। ये क्या कहता है, तीन महीने बाद पदार्थ का सात बटे आठ भाग विघटित हो जाएगा। बिल्कुल सही बात हो गई, पहला ही मिल गया, दिक्कत ही नहीं बनेगा, बोलो हाँ है ना दोस्तों, इसमें पैनिक नहीं हो। मानो एक है, एक सीडी के बाद एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा आठ, तीन क्यों लिया मैंने, अगला तीन महीने के बाद की बात कर रहा है, तीन सीढ़ियां हैं, तो तीन दिन के बाद या तीन महीने के बाद या तीन घंटे, उससे क्या फर्क पड़ता है, वो तो जो टाइम का स्केल लिया है हाफ लाइफ में वो काम आ जाएगा। ठीक है डियर, तो एक बटा आठ बचा, कुल कितना था एक, तो कितना डीके हो गया seven upon eight. Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पढ़ते चेहरे खुशी आ गई यार, पेज खाली कर रहा है। ये दोस्तों मेरा प्रिय प्रश्न है, याद करना पड़ेगा इसको, करना पड़ेगा भाई, डॉक्टर बनना है तो खा, खास बात नहीं, दोबारा तैयारी करनी NEET की, फिर कोचिंग आना है किसी में, नहीं आना ना, पढ़ ले, याद कर। तेरह पॉइंट छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस तीन पॉइंट चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस एक पॉइंट पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट माइनस पॉइंट आठ पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। याद रखना पड़ेगा किसके लिए, हाइड्रोजन के लिए। ये सब डाटा किसके लिए, माइनस तेरह पॉइंट छह, माइनस तीन पॉइंट चार, माइनस एक पॉइंट पांच चार, माइनस पॉइंट आठ पांच, याद है। आगे चल, इससे इसमें कूदा, दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इससे इसमें कूदा बारह पॉइंट एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और इससे इसमें कूदा बारह पॉइंट सात पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। याद करने पड़ेंगे। सेकंड से फर्स्ट में आएगा दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, थर्ड से फर्स्ट में आएगा बारह पॉइंट एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, फोर्थ से फर्स्ट में आएगा बारह पॉइंट सात पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। याद कर ले भैया, नहीं है तो ओके प्रश्न में आ जाओ। क्या कह रहा प्रश्न भैया? साफ कहता है कि बारह पॉइंट सात पांच का फोटोन लिया तो भैया चौथे कोष में चला गया, वापस खाली कर पेज दोस्तों, चौथे में चला गया तो दोस्तों अब वो कहता स्पेक्ट्रम कितने बनते हैं, तो एक बात सुन ले, इसका एक फॉर्मूला है, चौथे में चला गया वो तो चौथे से चौथे में कूदेगा नहीं, चौथे से तीसरे में कूदेगा, चौथे से दूसरे में कूदेगा, चौथे से फर्स्ट में कूदेगा। फिजिक्स तो कहती है ये n n minus one upon two, n का मान चार मल्टीप्लाई तीन बट्टे दो छह। मैं ऐसा नहीं करता, लेकिन मैं क्या करता हूं, फंडा सुन ले, जिस सेल में खड़ा है वहां ना इमिशन है ना अब्जॉर्प्शन, उससे कम कर ले, तो चौथे में खड़ा ना तो ये ले तीन दो एक, ले ये छह हो गया। तो तीन तो लाइमन है, दो बामर है और एक पाश्चान, ये सही तरीका है इसका। छह स्पेक्ट्रम है, स्टार्ट तीन लाइमन, दो बामर, एक पाश्चान। डियर जिस कोष में खड़े हो उससे एक कम करके घटते हुए क्रम एक तक आ जाओ, जोड़ दो, फॉर्मूला आता है। बाई चांस ये पूछ ले डियर कि इस क्वेश्चन में कितने स्पेक्ट्रम लाइन विजिबल लाइट में आएंगी, कितने दृश्य प्रकाश में आएंगी, तो हम जानते हैं लाइमन आती है पराबैंगनी क्षेत्र में, बामर आती है दृश्य क्षेत्र में। कितनी बामर है रे? दो बामर है। यह है विजिबल लाइट। इंफ्रारेड पूछ ले तो एक इसमें आ जाएगी इंफ्रारेड में, याद है ना, लाइमन बामर, सबसे पहले ultraviolet light, visible, infrared, far infrared, वो चलता रहता आगे। यह है रियल फॉर्मूला इसका, n equal to n minus one by two, तो सिंपल फॉर्मूला है, बट फंडा ये है तीन दो एक छह, जोड़ हो गया, तीन लाइमन, दो बामर, एक पाश्चान। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर जो अठारह है उसमें हम जानते हैं रदरफोर्ड का प्रयोग है, उसमें जानते हो क्या होता है, ये एटम होता है, उस पर अपन यूं बम्बार्डमेंट करते हैं तो ऐसे मुड़ जाते हैं, लाखों में से एक ऐसा है जो ऐसे घूम के आता है दोस्तों, उसका बी वैल्यू अपन जीरो कहते हैं। ध्यान याद रखना पड़ेगा अपने को। बी बताऊं क्या है, एक्चुअल बी ये होता है, बी यहां से डिफ्लेक्शन है, पर यहां डिफ्लेक्शन जीरो हो गया ना, तो ये वापस मुड़ जाते हैं। लाख में से एक एटम वापस घूमता है। जैसे ये बताया था कि परमाणु के अंदर एक पॉजिटिव चार्ज भी है जो अल्फा को वापस मोड़ रहा है, और वो बहुत छोटी जगह रखा हुआ है, याद है ना। इसलिए दोस्तों नाभिक का डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है, तो ये याद रखना पड़ेगा। ये जब एक सौ अस्सी पे घूम गया तो संगठन प्राचाल जो है वो आपका कितना हो जाएगा दोस्तों, जीरो हो जाएगा। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखो, मैंने स्पष्ट शुरू में कहा था कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट टॉपिक में आपतित फोटोन की यदि आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे, आवृत्ति बढ़ाएंगे, तो इमिट इलेक्ट्रॉन का स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ेगा। तो संबंध हो गया, फ्रीक्वेंसी का संबंध होता है पोटेंशियल से। अब यदि आप उस पे आपतित फोटॉन्स की संख्या बढ़ाएंगे, संख्या मतलब इंटेंसिटी बढ़ाएंगे, तो दोस्तों नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अधिक निकलेंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अधिक निकलेंगे तो I equal to D Q by D T, current अधिक हो जाएगी। ओके, तो फ्रीक्वेंसी का संबंध पोटेंशियल से है, इंटेंसिटी का संबंध करंट से है, आवृत्ति का संबंध विभव से है, तीव्रता का संबंध धारा से है, और ये तेरे सामने स्पष्ट है। तो आपका कौन सा आंसर हो गया दोस्तों? इसका फर्स्ट आंसर हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं, सीधे सीधे बढ़ता जाओगे, आपकी करंट बढ़ती जाएगी। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 20 देखो, हाइड्रोजन के इमिशन स्पेक्ट्रम बामर श्रेणी की तरंग दैर्ध्य घटती है। बामर श्रेणी की बात नहीं है, कोई सीरीज हो, आप देखो जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो, 1 से 2 में गए, 2 से 3 में गए, 3 से 4 में गए, तो एनर्जी का मान तो बढ़ता है, but difference of respective orbitals energy घटती है। ठीक है डियर, तो आपकी तरंग दैर्ध्य घटती है तो नो डाउट है दोस्तों आपकी रेखाएं पास पास आएंगी और आपकी तीव्रता कम हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो गया? सेकंड, रेखाएं पास पास हो जाएंगी और आपकी तीव्रता कम हो जाएगी, क्योंकि अगला साहब कहता है लेमडा घटती है तो एनर्जी का लेवल दोस्तों ऊपर जब बढ़ता है लेकिन वो पास पास आ जाती हैं तो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। ओके, थैंक यू दोस्तों। 21, एक अल्फा 6 होता है, एक बीटा 6 होता है। अल्फा में याद करो एटॉमिक मास 4 से घटता है, एटॉमिक नंबर 2 से घटता है। बीटा 6 में एटॉमिक मास पे कोई फर्क नहीं पड़ता, एटॉमिक नंबर 1 से बढ़ता है। तो ऐसा एक ही ऑब्जेक्ट है इसमें, कौन है? ये रहा द्रव्यमान ए बदलता नहीं, ये आंसर रहेगा। ओके, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 22, आ गई सीडी मेरी वापस, देखो कितनी काम की है। अगला साहब कहता है radioactive substance decay of 132, 1 से 1/32 में आ गया। चल बना सीडी, एक, एक से घटके कहां पर आएगा? 1/2 पर, 1/2 से कहां जाएगा? 1/4 पे, 1/4 से कहां जाएगा? 1/8 पे, वहां से कहां जाएगा? 1/16 पे, वहां से कहां जाएगा? 1/32 पे। बोल हाँ या ना? हो गया 1/2, 1/4, 1/8, 1/16, एक बटा, तो सी डी 1, 2 सी डी, 3 सी डी, 4 सी डी, 5 सी डी। ओके, 5 सी डी हो गई। और कुल समय कितना लगा? 25 दिन। तो 25 दिन बाद 5 सी डी, तो एक सी डी कितने की होगी? 5 दिन की। तो हाफ लाइफ क्या हो गई? 5 दिन। थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 23 जो है ना, वो एक हमारा इसका मास्टर फॉर्मूला है इस टॉपिक का, A equal to lambda N, N सक्रिय एटम्स की संख्या, lambda D K constant, A activity सक्रियता। अब एक बात सुन, लेमडा क्या है तो अपन जानते हैं, याद याद करें क्या, टी हाफ इक्वल टू क्या होता है? Point six nine three upon lambda. Actually point पता सिक्स नाइन थ्री क्या है? ये एक्चुअली दोस्तों लोग 2 की वैल्यू होती है, लोग ई बेस में 2 की वैल्यू होती है। ये वो हाफ 1/2 से आता है, इससे गुणा भाग हो, एक ही बात। ओके, अब आ जा देख, ए इक्वल टू जहां लेमडा लिखा हुआ था तो लेमडा को इधर ला, तो यहां क्या आएगा? Point six nine three upon T. अब मैं टी हाफ नहीं लगाऊंगा, टी का मतलब मेरी हाफ लाइफ है यहां पर। मल्टीप्लाई क्या है दोस्तों?
एन। बस अब देख क्या पूछता है, तो कहता है, साफ कहता है अल्फा छह अर्धायु कितनी है ये, तो 25 गुणा 10 की बात 20 परमाणु के नमूने की सक्रियता क्या होगी। तो दोस्तों टी का मान क्या है ये रहा, एन का मान क्या है ये रहा, गुणा बात कर लोगे यार, करूंगा आपके लिए पूरा तो कर दूं आपको, तो लो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, टी कितना पुत्र one point five multiply ten to power seventeen, और एन कितना है रे 25, ये मिटा दें अपन, 25 मल्टीप्लाई टेन टू पावर ट्वेंटी। देख भाई मेरे ऐसा कर, ये टेन टू पावर सेवनटीन को काट, तो इतना क्या बचेगा, केवल टेन टू पावर थ्री बचेगा। इस एक बिंदु को यहां से काट दे दोस्त, काट दिया इस बिंदु को अपन ने, तो एक दस ऊपर और लगा दे, इसको क्या बोल दे, चार बोल दे। ये तेरा कितना है पंद्रह है, इसको थोड़ा सा नीचे और हजार कर ले ले, है ना, हटा दे इसको, तो हजार करेंगे ये तो ये कट जाएगा दोस्तों, लास्ट दस बचेगा। तो तेरे पास से ऊपर क्या क्या बचा हुआ देख, ये तेरा पच्चीस, छह सौ तिरानवे, दस और नीचे पंद्रह है, ठीक है डियर। तो आपके सामने पच्चीस को दस से गुणा करो, ढाई सौ हो गया, ठीक है डियर। ढाई सौ में इसमें आप भाग दोगे तो लगभग भाग जाएगा चालीस बार, ढाई सौ को चालीस से गुणा करोगे यार तो ये दस हजार के आसपास कहीं होगा, तो इसका आंसर होगा नौ हजार के करीब। अप्रोक्स गुणा भाग किया मैंने दोस्तों, ट्वेंटी थ्री का दोस्तों आंसर आपका आ गया, या सॉरी ज्यादा आएगा, बड़ी संख्या ना ग्यारह हजार पांच सौ पचास ज्यादा है ना, अपन तो अप्रोक्स भाग दिया, तो ग्यारह हजार पांच सौ पचास इसका आंसर होगा। कहने का मतलब कैलकुलेशन बड़ी नहीं है, थोड़ा आप कर लेना इसको। मुद्दे की बात वो थी डियर, ये फॉर्मूला है A equal to lambda N. Okay thank you. Twenty four आपको मैंने आंकड़े याद करा दिए भैया। अगला कहता पॉइंट एट फाइव यानी चौथे सेल में है, चौथे से कूद के फर्स्ट में आया, याद कर ले बारह पॉइंट सात पांच यार, बारह पॉइंट सात पांच। Thank you dear. Question number पच्चीस, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसका एक सीधा फॉर्मूला होता है यार, E equal to P C, सीधी सी बात। अगला साहब कहता है इतनी ऊर्जा वाले फोटोन का संवेग क्या है, ठीक है। सी आता है प्रकाश का वेग, फोटोन का वेग क्या होता है हमेशा प्रकाश का वेग। ई क्या है, एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मेगा बोले तो दस की पावर छह, इलेक्ट्रॉन बोले तो एक पॉइंट छह, दस की घात माइनस उन्नीस, अपॉन बोले तो C three multiply ten to power eight equal to क्या आ गया पी। बता क्या दिक्कत है। अब देख डियर, ये तेरा नौ है, ठीक है, ये माइनस उन्नीस है, ये आठ ऊपर जाएगा तो माइनस तो और बढ़ा देगा, तो दस की पावर क्या हो गया माइनस इक्कीस, और एक पॉइंट छह में तू तीन का भाग देगा तो ये पॉइंट पांच, तो पॉइंट पांच मल्टीप्लाई दस की घात माइनस इक्कीस।
पॉइंट पांच और पांच को पॉइंट पांच को पांच करेगा तो बाईस हो जाएगा, यहां से हो गया, क्या दिक्कत है, पांच पॉइंट तीन तीन दस की पावर माइनस बाईस। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 26, ये साफ साफ पता कि इंटेंसिटी का सीधा संबंध किससे है, करंट से। अगला साफ कहता है प्रकाश सेल प्रयोग में प्रकाश पुंज को फोकस करने उत्तल लेंस का प्रयोग लिया और प्रबलता आई है। ये लेंस किसी दूसरे आधे व्यास, दोस्तों आधा व्यास होता है ना तो एक्चुअली में वो डी स्क्वायर के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होती है इंटेंसिटी, तीव्रता है उसके डायमीटर के स्क्वायर के होती है डायरेक्ट प्रोपोर्शनल। अब आप सोचो व्यास आधा, डायमीटर आधा कर दिया तो इंटेंसिटी वन फोर्थ हो गई, इंटेंसिटी वन फोर्थ होगी तो करंट भी वन फोर्थ होगी। ये लो सिंपल बात है यार। ओके thank you. ये लो आ गया भैया क्वेश्चन 27, मैंने क्लास स्टार्ट यहीं से की थी, क्यों भूल गए क्या? This is Einstein photo electric equation जिसपे आइंस्टाइन नोबेल पुरस्कार दिया गया था, वही तो बताया, ये रहा, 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 थर्ड, सिंपल सी बात है, ठीक है डियर। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है भैया। अरे याद है ना जहां से टॉपिक शुरू हुआ था, स्टार्ट यहीं से हुआ था, H nu equal to H nu naught plus E V naught. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 28, मैंने बार बार एक बात कह रहा हूं, Modern Physics में 7-8 डेटा है जिसको याद हो गया मास्टरपीस है। मुझे नहीं पता है क्या पूछता है, मैं तो एक बात जानता हूं दोस्तों, इतना ही पता है मेरे को, E इक्वल टू बारह हजार चार सौ upon lambda in angstrom, this is electron volt. Fix है, लेमडा किसमें होना चाहिए, अंगस्ट्रंग में। बारह हजार। ये अब कैसे आता है, क्या आता है, सब सब पूरी सब पढ़ते हैं। अब ये क्या कहता है, इसका इतना कार्यफलन है, इसका इतना कार्यफलन है, इसका ये कार्यफलन है, इसका ये कार्यफलन है। अब कहता है कि तीन तैतीस सौ अंगस्ट्रंग का इस पे फोटोन डालें, तो भाई सीधी सी बात है, तैतीस सौ का फोटोन डालें तो आप तैतीस सौ के फोटोन की एनर्जी निकालो। तो दोस्तों ये तो कैंसिल आउट आपका हो गया। एक सौ चौबीस सौ तैतीस को डिवाइड किया मैंने तो मेरे पास इसकी वैल्यू आई तीन पॉइंट सात पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तीन पॉइंट सात पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। यानी दोस्तों इस इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी है तीन पॉइंट सात पांच। तो जिस मटेरियल का कार्यफलन तीन पॉइंट सात पांच से कम है वहां इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो जाएगा। तो कलर चेंज कर ले भाई तेरे लिए, देख डियर इसमें नहीं हो सकता, इसमें नहीं हो सकता, सोडियम में हो गया और पोटेशियम में हो गया, सोडियम में हो गया और पोटेशियम में हो गया, ठीक है। तो किसका होगा तब तो आंसर क्या हो गया, सोडियम पोटेशियम। किसका नहीं होगा तो तेरे सामने कलर चेंज कर ले, ए इनका नहीं होगा, क्यों, इसकी एनर्जी क्या है चार पॉइंट एक सात, इसकी क्या है पांच पॉइंट एक पांच, कौन है मोलिब्डेनम और निकल, तो मोलिब्डेनम और निकल ये नहीं होगा। अब क्वेश्चन तो कुछ ही बन सकता है यार। मूल बात क्या है, इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी निकाल ली, निकाल ली डियर, वर्क फंक्शन दिया हुआ है। इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी जहां वर्क फंक्शन से कम है वहां तो इमिशन होगा नहीं, और जहां इंसिडेंट फोटोन की एनर्जी वर्क फंक्शन ज्यादा है वहां इमिशन हो जाएगा। बासा कुछ भी हो भैया, तेरे सामने मैंने दोनों क्वेश्चन कर दिया मैंने तो। और ये बारह हजार चार सौ बटा lambda in angstrom electron volt होता है। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29, पार्टिकल डायनामिक्स के संवेग कंजर्वेशन की Best प्रॉब्लम है। संवेग हमेशा कंजर्वेट होता है, चाहे आपकी इलास्टिक कोलिजन हो चाहे नो इलास्टिक कोलिजन, घटना कुछ भी हो, मोमेंटम इज ऑलवेज कंजर्वेट। ये साफ कहता है प्रारंभ में एम द्रव्यमान का नाभिक स्थिर है। दोस्तों प्रारंभ में वो स्थिर है, इसका मतलब वी जीरो है, तो घटना से पहले उसका मोमेंटम जीरो है, तो घटना के बाद भी जीरो होगा। तो घटना के बाद जीरो कैसे होगा? तो दो चीजों का संवेग यदि घटना के बाद जीरो है तो इसका मतलब दोस्तों निश्चित रूप से उन दोनों का टुकड़ा टूट गया तो दोनों खंडों की लेमडा क्या होगी, एक अनुपात एक। भाई संवेग दोनों बराबर होंगे। क्योंकि आप देखो दोस्तों ये एक ब-, बम फूटेगा, ये पार्टिकल निश्चित रूप से ऐसे जाएंगे, क्योंकि विपरीत नहीं जाएंगे तो मोमेंटम का टोटल कभी जीरो हो ही नहीं सकता। तो ऐसे ये जाएंगे, ऐसे जाएंगे तो दोस्तों किससे जाएंगे, सेम मोमेंटम से, equal and equal and opposite, equal and opposite. तो momentum is equal and opposite, तभी दोनों का सम क्या होगा, जीरो, क्योंकि दो इक्वल एंड अपोजिट वेक्टर का सम ही क्या होता है, जीरो। तो मोमेंटम इक्वल है तो लेमडा भी इक्वल है, आंसर क्या हो गया, one is to one. Thank you dear. Question number जो थर्टी है ये मैंने आपको शुरू में समझा दिया था, एक बार पेज खाली कर दें। मैं फिर से कह दूं कि दोस्तों किसी मटेरियल पे यदि एस सी बाई लेमडा, यहां लेमडा क्यों ले रहा हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन लेमडा दिया, S C by lambda energy का फोटोन है तो उसका एक पार्ट कहां खर्च होगा, वर्क फंक्शन में, और दूसरा पार्ट दोस्तों कहां खर्च होगा, उसके इमिट इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ऑफ काइनेटिक या स्टॉपिंग पोटेंशियल। अब ये मेरा इक्वेशन है। अब आपका जो प्रश्न है, लो मैं इसको मिटा के आप एक बार प्रश्न पढ़ लो, पूरा पढ़ लिया, मैं बोलूं क्या कहता है, एक मैटर है उस पे लेमडा का फोटोन डालते हैं तो stopping potential three V naught है, टू लेमडा का डालते हैं तो स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नोट है। तो मुझे इस मैटर का थ्रेशोल्ड वेवलेंथ चाहिए, दहली तरंग दैर्ध्य चाहिए। आजा भैया खाली कर बोर्ड को, ए आजा। सबसे पहले एस सी बाई लेमडा तूने डाला तो S C lambda naught three E V naught, three E, इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि ऊर्जा है। फिर दोस्तों आप इसको टू लेमडा डालते हो, ओ पुत्र ये कभी चेंज नहीं होना है क्योंकि एक पदार्थ का वर्क फंक्शन चेंज नहीं होता है, और ये तेरा क्या हो गया, ई वी नोट। अब एक काम गणित क्या कहती है, तीन से मल्टीप्लाई कर दे इसको, है ना, इसको तो तीन से मल्टीप्लाई कर दे, ये तीन, ये तीन, ओके डियर, तीन से मल्टीप्लाई करके तो माइनस कर दे, माइनस कर दूं तो ये माइनस माइनस माइनस, तो ये तो तेरा खत्म हो गया। ये तेरा क्या है, S C by lambda minus three S C by two lambda equal to, ये थ्री है यहां पर, तो ये तेरे सामने है एस सी बाई लेमडा में से minus three S C by lambda जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस टू एस सी बट्टे लेमडा नोट। ओके डियर, ये तेरा एस सी बटे लेमडा है, ये तेरा एक है, ये तेरा डेढ़ है ना, तो डेढ़ तो कितना बच गया, minus half H C upon lambda equal to minus two S C upon lambda naught. S C S C cancel out कर दे, माइनस माइनस कैंसिल आउट कर दे, तो क्या चाहिए है लेमडा नोट, उसको ऊपर लेके जा, तो ये तेरा क्या आ गया भैया, चार बट्टे, ये लेमडा नोट ऊपर जाएगा, ओ सॉरी सॉरी, ये तेरा चार लेमडा, लेमडा नोट ऊपर चला गया, क्वेश्चन में आ जा, तो लेमडा नोट इक्वल टू चार लेमडा, ये आंसर आ गया तेरा यार। रट्टा नहीं मार, अब घबराए नहीं दोस्तों, हम भी आपके बोर्ड पे कर रहे हैं तो इसको याद करके नहीं कर सकते, जैसे कहता वैसे करते जाओ। और मैं शूट कर रहा हूं, लेकिन शूट को मैं रियल आपके सामने इसलिए रख रहा हूं ताकि आपको पता लगे कि होता कैसे। मैं शूट कर रहा हूं, कोई चीज गलत बोल दी उसको हम ड्रॉप कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, क्लास नहीं है, लाइव क्लास ये कोई ऑफलाइन क्लास नहीं है, लेकिन इसलिए किया जाता है ताकि पता लगे कि आदमी जब करता है तो वो किस किस तरह की प्रॉब्लम फेस करता है, उसको करने में मजा आता है। Thank you दोस्तों, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है और अच्छा बताऊं कब है, एक आंसर प्लस पॉइंट थ्री फाइव पर एक आंसर माइनस पॉइंट थ्री फाइव। बहुत आसान है बोर्ड पे करना, क्लास में पढ़ाना, पर एग्जाम में जब बच्चे के सामने दोनों ऑप्शन आते हैं तो इन दोनों में से एक पे टिक लगाना टफ जॉब है, थोड़ा समझना पड़ेगा इसको। बात शुरू करूं तो साफ कहता है कि इंसिडेंट फोटोन की लेमडा 4000 से 3600 की, ध्यान चाहूं, आपतित फोटोन की एनर्जी आप लेमडा यदि आप घटा रहे हो तो दोस्तों ईवी नोट की वैल्यू बढ़ेगी। बोलो हाँ या ना? ध्यान दो class. H nu equal to H nu naught plus EV zero, जैसे जैसे ये बढ़ेगी वैसे वैसे संख्या बढ़ेगी, ये तो कांस्टेंट है। बट स्टॉपिंग पोटेंशियल का मतलब नेगेटिव है, सिद्धांत स्टॉपिंग को नेगेटिव अलग से साइन असाइन नहीं करना। स्टॉपिंग का मतलब बताऊं क्या है कि बैटरी का नेगेटिव सिरा जुड़ा हुआ है, बस ये काम कीजिए। अब देखो 4000 से कितनी ऊर्जा बनेगी, तो 12400 में आप 4000 का भाग दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, दोस्तों ये आपका कैंसिल आउट हो गया। तो आप देखो 40 में 124 का भाग देंगे दोस्तों, भाग कितनी बार गया, 3 बार गया, फिर 4 बचे, तो ऑलमोस्ट 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गया। दूसरा क्या कहता है, ई टू इक्वल टू वही 12400 बट्टे 3600, वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। दोस्तों अब इसमें 36 का भाग दो तो 124 में जरा 36 का भाग दे लो, तो दोस्तों 124 में 36 का भाग देके आप देखेंगे तो एग्जैक्ट डेटा क्या आएगा, तीन पॉइंट तीन पॉइंट चार पांच। बस अब 3.1 से 3.45 पे गया तो दोस्तों किसका डिफरेंस आया, पॉइंट तीन पांच का, तो आंसर क्या आ गया, पॉइंट तीन पांच इलेक्ट्रॉन।
ओके डियर, वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी था, ये वोल्ट कुछ फर्क नहीं पड़ता। पोटेंशियल पूछता है तो वोल्ट लगा दो, ऊर्जा पूछता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता इन चीजों में। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 32 बेसिक क्वेश्चन है। प्रकाश सेल से दूरी चेंज की, दूरी चेंज करने से याद करो रे, I inversely proportional R square होता है, दूरी से इंटेंसिटी चेंज होती है, इंटेंसिटी का दोस्तों याद करो पोटेंशियल से कोई संबंध नहीं है, तो पॉइंट छह की पॉइंट छह रहेगी। याद है ना, पोटेंशियल संबंध तो इंसिडेंट फोटोन की फ्रीक्वेंसी से है, ऊर्जा से है, इंटेंसिटी या संख्या से नहीं है। थैंक यू. देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 33 में इक्वेशन बैलेंस करनी है, ऊपर का भाग ऊपर के बराबर, नीचे का भाग नीचे के बराबर। तो करो, देखो ऊपर वन वन जीरो बैलेंस है, ये वन ये माइनस वन गड़बड़ है, ये वन प्लस वन ये है पर नीचे गड़बड़ है, नीचे भी सही है, लेकिन ये एंटी पार्टिकल नहीं है। आप जानते हो ना उसके साथ हमेशा क्या निकलता है कि एंटी पार्टिकल निकलता है डियर, ये ध्यान चीज क्लास। इसमें सबसे बड़ी बात है हमेशा क्या निकलेगा, एंटी पार्टिकल। तो आपके सामने ये फर्स्ट थोड़ा सही कर लो इसको, ये न्यू बार है। तो देखो जीरो तो वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो, ये जीरो हो गया, ये इलेक्ट्रॉन है, उसके साथ क्या निकलेगा, एंटी न्यूट्रिनो। क्या निकलेगा इसका, न्यूट्रिनो नहीं एंटी न्यूट्रिनो। ये क्यों निकलता पता किसी को भाई? ये निकलता है दोस्तों ऊर्जा और संवेग के संरक्षण के लिए। मूल से कहूं तो ये एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन को फुलफिल करने के लिए निकलता है, जबकि इसका खुद का ना तो कोई मास है और ना इसका कोई दोस्तों चार्ज होता है। ठीक है, थैंक यू दोस्तों। 34 आप जानते हो अल्फा डी के, बीटा डी के, अल्फा 6 बीटा 6 के फिक्स ग्राफ होते हैं, तो देखते पता लगे तो यार तीसरा ग्राफ है, क्या बताना है। तो अब यही दोस्तों याद नहीं फिर तो पढ़ा क्या पूरे साथ। थैंक यू दोस्तों। 35 अगला साहब कहता है in which of the following radioactive decay an atom shift one place forward. एक आगे बढ़ जाए, एक आगे बढ़ जाए, इसका मतलब एक एटॉमिक नंबर बढ़ जाए, एक एटॉमिक नंबर किससे बढ़ता है, बीटा 6 से, बीटा 6, बीटा 6, बीटा 6, बीटा 6, बीटा 6। Okay thank you. 36 In a sample of radioactive material, what percentage of the initial number of active nucleus will decay during one mean life? Mean life 63% भाई, सुन लो भाई, हाफ लाइफ में आधा डीके होता है, आधा बचता है। मीन लाइफ में 63% डीके हो जाता है और 37% बचता है। एक बात सुन लेना रे, average life is always greater than half life, क्योंकि हाफ लाइफ वह समय है जहां 50% टूटता है, मीन लाइफ वह समय है जहां 63% टूटता है। तो कॉमन सेंस की बात है, 50 टूटने में और 63 टूटने में ज्यादा समय कहां लगेगा, 63 में। इसलिए इसको बहुत बड़ा पॉइंट है, T average is greater than T half. दादा इस बात, ओके थैंक यू. 37, ये जोरदार को भाई इसने यार। एक कण एच ऊंचाई से गिराते हैं, भैया कोई बात नहीं, एच गिराएंगे धरातल पहुंचता है तो ऊर्जा और लेमडा को जोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं यार, आप सब जानते हैं पी इक्वल टू क्या होता है, H by lambda. ठीक है डियर, पी इक्वल टू हमारा एच बाई लेमडा। तो आपके सामने लेमडा इक्वल टू क्या हो गया, लेमडा इक्वल टू क्या हो गया, एच बाई पी। पी क्या होता है, एम वी, और वी दोस्तों आप जानते हो ऊपर से गिराते हो कहीं तो क्या होता है, रूट टू जी, याद है क्या, V square equal to U square plus two G H. तो दोस्तों तेरे सामने सामने आ गया ना, तो लेमडा इनवर्सली प्रोपोर्शनल we, तो lambda inversely proportional root H, तो एच ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, minus half, you know H minus half. Okay dear, thank you. दोस्तों 38 ये पढ़ेंगे थोड़ी क्वेश्चन है। वो कहता है consider a beam of electrons. देखो बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अब तक हम क्या कर रहे थे, फोटॉन्स इंसिडेंट कर रहे थे। Beam of electrons, each electron with energy E naught incident on a material surface kept in at evacuated chamber then, कोई निर्वातित चैम्बर है दोस्तों, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप इलेक्ट्रॉन डालोगे ना जिसकी एनर्जी ई नोट है, तो पहला है कोई भी इलेक्ट्रॉन उससे नहीं होगा, नहीं कहा इलेक्ट्रॉन उससे किया जा सकते हैं, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा ई नोट हो, ये भी खास बात नहीं है। थर्ड देखो, electrons can be emitted with any energy with a maximum of E naught minus phi. Phi is work function. ये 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 थर्ड। ओके डियर, ये तो कॉमन सेंस की बात है, उसकी एनर्जी जो है वो वर्क फंक्शन ज्यादा तो होनी चाहिए, नहीं तो काम नहीं हो पाएगा भाई। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 39 जो है वो नो डाउट देखते ही हमें भी डराता है, आपको भी डराएगा, बट इजी बहुत है और करना बहुत जरूरी है। क्यों मुझे याद, अब भी याद है, मैं 2013 से 2019 के जब प्रीवियस पेपर के सॉल्यूशन कर रहा था ना, तब एक क्वेश्चन आया था, याद अच्छी तरह मेरे सो शुरू कर करे आ जाओ जी। एक इलेक्ट्रॉन है, मास एम है, ये इसका इनिशियल वेलोसिटी है और ये कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, ध्यान देना रहे, ये आई कैप पर है, ये जे कैप पर, यानी कोई एक पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल है, इलेक्ट्रॉन चार्ज पार्टिकल है, वो इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर इंटर कर रहा है, ठीक है डियर। और लेमडा नोट की value H upon M V naught दी है। अब वो कहता है इसका टी समय के बाद लेमडा क्या है, और दोस्तों इस प्रकार से इसके ऑब्जेक्ट दे रखे हैं इसने, ठीक है। तो आप पेज खाली करें, मैं इसको दोस्तों पूरा सोल्व करना शुरू करता हूं। देखो डियर, सबसे पहले आप जानते हो F इक्वल टू क्या होता है, एम ए, और एक F इक्वल टू क्या होता है, क्यू ई। ओके डियर, तो इस पे एक फोर्स लग रहा है क्या, E E naught upon M, और किस कैप में है वो, जे कैप में है, सीधी सी बात है। और डियर V इक्वल टू क्या होता है, U plus A T. V क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, U क्या है, एक बार क्वेश्चन दिखा मेरे को, U पर इनिशियल क्या है, इनिशियल देख V नोट आई, वापस आ जा, तो ये तेरा कौन है, V naught I cap plus E E naught M J cap. अब तू जानता है यार ये वेलोसिटी का कंपोनेंट है, तो ये एक्स एक्स पे, ये एक्स एक्स पे है, ये वाई पे है, तो आप जानते हो निकालते रिजल्टेंट, तो A one square plus A two square का under the root. Okay dear, और टी से प्लीज टी से मल्टीप्लाई करें इसको भैया, टी साथ रहेगा। अब दोस्तों इसका जो रिजल्टेंट we निकलेगा वो क्या निकलेगा, तेरे सामने है, देख V naught square plus E square E naught square T square M square. देखिए क्यों कर रहा हूं यार, सिंपल है, एक्स कंपोनेंट है वाई कंपोनेंट, भूल गया क्या, A equal to A one I cap plus A two J cap plus A three K cap. तो what is value of A, A one square plus A two square plus A three square root. Okay dear, ये तेरा वी हो गया। अब मैं इसको यहां से मिटा देता हूं, इसकी जरूरत नहीं मेरे को, बोर्ड खाली से थोड़ा बड़ा गुणा भाग है। अब तेरे सामने सामने भैया ये वी आ गया। अब इसमें एक मजबूरी है, मैं we note को बाहर निकालूंगा, क्यों, मुझे ऑब्जेक्ट मिलाने पड़ेंगे इसके। या, तो वन प्लस देख E square E naught square T square M square और वी नोट स्क्वायर आ गया डियर। अब अपने लेमडा चाहिए अपने को, तो अपन सब जानते हैं इक्वल टू क्या है, अपन सब जानते हैं पी इक्वल टू क्या होता है H by lambda, lambda equal to क्या होता है एच बाई पी, पी क्या होता है एम वी, ये तो करना है। तो आजा, तो लेमडा इक्वल टू तेरे सामने सामने एच ऊपर है, ठीक है डियर, एम तेरा है ही है, एम को बाहर लगा ले, कोई दिक्कत नहीं है। अब तेरा वी, तो वी क्या है रे, वी है, वी नोट तो बाहर निकाल, one plus E square E naught square T square M square और वी नोट स्क्वायर, ठीक है डियर। अब वापस क्वेश्चन में आए एक बार, तो क्वेश्चन क्या कह रहा तेरा, देखे लेमडा नोट क्या है, एच एम वी नोट, देखिए रहा, देखिए रहा, वापस खाली कर, एच एम वी नोट क्या है, क्वेश्चन में आ, लेमडा नोट, वापस क्वेश्चन में आ जा, तो तेरे सामने lambda equal to lambda naught upon ये दो बचा हुआ है one plus E square E naught square T square M square V naught square. Question में आ जा भैया, तो ये मिटाऊं उसको, तो ये तेरे सामने फॉर्मूला आ गया दोस्तों, लेमडा नोट ये रहा one plus E square E naught square T square M square V naught square, ये तेरे सामने सामने भैया इसका तेरा फॉर्मूला आ गया, ठीक है डियर। तो ये तेरे सामने इसका एक आंसर आ गया। तो 39 का दोस्तों हमने आंसर क्या दिया भैया, फोर्थ आंसर दिया है। इसमें कहां गड़बड़ कर रहे हैं अपन, ई स्क्वायर, एक मिनट एक मिनट भाई, रूट तो हाँ बिल्कुल सही है साहब, इसका आंसर सेकंड रहेगा क्योंकि फोर्थ में रूट नहीं है भैया, फोर्थ में रूट नहीं है, इसका आंसर क्या रहेगा second, 39। Okay thank you dear. इस फॉर्मूले को, इस क्वेश्चन को करने के कई लोग कई तरीका लेते हैं, मैं एक सिंपल तरीका लूंगा दोस्तों। मैं जानता हूं ई का एक फॉर्मूला होता है ई इक्वल टू माइनस तेरह पॉइंट छह Z square upon N square. यदि मैं बात करूं हाइड्रोजन परमाणु की तो जेड का मान एक रखता हूं, एन का मान एक रखता हूं, तो फर्स्ट कोस की वैल्यू क्या होती है माइनस तेरह पॉइंट छह, सेकंड में क्या होती है माइनस तीन पॉइंट चार। तो दोस्तों एन तो सेकंड हो गया। अब जेड लिथियम का क्या है टू है, उसका सॉरी थ्री है, सॉरी लिथियम का तीन है, तो तीन तीन नौ, तो दोस्तों ई इक्वल टू माइनस तेरह पॉइंट छह, sorry E equal to E equal to minus तीन पॉइंट चार मल्टीप्लाई नौ, नौ चौक छत्तीस, हाथ की तीन, तीस पॉइंट चार, आंसर आ गया। लो जी, याद करो इसको कि सेकंड, सीधा बोलो ना यार, सेकंड कोर्स की हाइड्रोजन एनर्जी क्या होती है, माइनस तीन पॉइंट चार है, उसको जेड स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना, लिथियम प्लस टू है लेकिन एटम नंबर इसका तीन है, तीन तीनों। और हाँ, यहाँ एक कंफ्यूजन मत हो भाई, प्लस तीस पॉइंट छह और माइनस तीस पॉइंट छह, अगला पूछता बाइंडिंग एनर्जी जो हमेशा अपन जानते हैं किसमें होती है, प्लस में होती है। Thank you. हाँ डियर, क्वेश्चन 41, इस क्वेश्चन को करने के कई तरीके हो सकते हैं, बट मैं उस तरीके से करूंगा जो डेटा का अब तक मैंने आपको उपयोग किया है। अगला क्या कहता है, कुलिज ट्यूब से बाहर आती अक्ष किरण स्पेक्ट्रम की न्यूनतम लेमडा दस अंगस्ट्रंग है, तो कुलिज नली के धातु पे पहुंचने वाले इलेक्ट्रॉन की लेमडा क्या है? तो दोस्तों लेमडा मिनिमम कितनी है, दस अंगस्ट्रंग है, तो इसकी एनर्जी निकालो, सीधी सी बात है। तो इसकी एनर्जी क्या होगी, बारह हजार चार सौ अपॉन दस इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये दोस्तों ई एक्चुअल में आ गई आपकी बारह सौ चालीस इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एनर्जी है तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोल दो और सप्लाई है तो वोल्ट बोल दो, बस। अब आप इलेक्ट्रॉन की लेमडा मेरे को याद है भैया बारह पॉइंट दो सात upon root V electron volt, sorry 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 angstrom, angstrom, ठीक है। अब रूट we क्या बारह सौ चालीस है, देखो अब सीधा करो बारह सौ चालीस है। अब प्लीज ध्यान दे क्लास, अब ये एग्जाम अब ये कंपटीशन है दोस्तों, ये रूट बारह सौ चालीस है, बारह सौ चालीस का रूट देखो तीस का स्क्वायर नौ सौ होता है, चालीस का सोलह सौ होता है, तो लगभग पैंतीस के आसपास आएगा। अब बारह बट्टे पैंतीस मान लो या बारह बट्टे छत्तीस मान लो आप यार, ट्वेल्व बाई थर्टी सिक्स मान लो, तो एक बट्टा तीन मान लो, एक बट्टा तीन का मतलब पॉइंट तीन तीन के आसपास है, जो क्या आंसर है ये, ये लो, एक आंसर है भैया, ये लो, ये आपका आंसर आ गया। ओके thank you dear. ये क्वेश्चन भी मेरी सीडी का ही है, थोड़ा सा दिमाग लगाना इसके अंदर। जो क्या कहता है, पांच दिन में दस परसेंट छह हो जाता है, माना कि पहले सौ है, ध्यान देना, और पांच दिन और बीस दिन है, मुझे चार सीडी आना है दोस्तों। पांच दिन बाद कितना परसेंट छह हुआ, दस परसेंट, तो कितना बचा नब्बे, लेकिन अब दस परसेंट किसका होगा, नब्बे का होगा, तो दोस्तों कितना हो जाएगा इक्यासी, इक्यासी का दस कितना होगा, आठ कम करो तो लगभग कितना आएगा, इसका आठ कम करेंगे तो ये किसके आसपास होगा, सेवेंटी फोर के आसपास होगा, क्यों दोस्तों, ठीक है ना। और सेवन, एक सीडी दो सीडी, और सेवेंटी फोर दस कितना होता है, सात, तो लगभग सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास आ गया। आंसर आ गया। Okay thank you. Question forty three, एक नाभिक में नाइंटी प्रोटॉन वन फोर्टी फोर न्यूक्लियॉन से बना है, एक अल्फा कण निकलता है। देखो दोस्तों, एक अल्फा कण द्वारा दो बीटा कण, तो एक अल्फा कण जाएगा ना, तो अल्फा कण से मास में कमी होती है चार की, तो वो तो दोस्तों कॉमन सेंस की बात है, कितना बच गया, एक सौ चालीस बच गया। और दो बीटा कण, तो अल्फा कण से तो दो की कमी होती है, बीटा से दो की वृद्धि होती है, वो नाइंटी का अपना नाइंटी वापस रहेगा, तो आंसर हो गया नाइंटी एंड वन फोर्टी। बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर जो है वो थ्योरी का क्वेश्चन है, एक बार पेज खाली करना। देखो हम सब जानते हैं ए इक्वल टू दोस्तों क्या होता है, लेमडा एन। तो ए एक्चुअल में अपन जानते हैं D N by D T equal to lambda N होता है। ये दोस्तों इसको बोलते हैं विघटन की दर, एक्टिविटी माइनस क्यों? क्यों समय के साथ घटना है, लेमडा कांस्टेंट है, एन क्या है? एक्टिव न्यूक्लियस संख्या जो समय के साथ कम होनी, यानी आप जानते हो सीधी सी बात है भाई, विघटन की दर उस समय उपस्थित सक्रिय परमाणु संख्या के समानुपाती होती है। जैसे मान लो कि एक लाख एटम पड़े हैं, हाफ लाइफ पांच घंटे, तो पांच घंटे क्या टूटेंगे? पचास हजार। अब मान लो कहीं पड़े पचास हजार हैं, हाफ लाइफ तो आपकी वो पांच घंटे कितने टूटेंगे? पच्चीस हजार। क्योंकि कितने में से कितने टूटेंगे ये डिपेंड इस बात पे करता है कि प्रेजेंट में वहां एक्टिव न्यूक्लियस की प्रेजेंस क्या है, बस सीधी सी बात है। और जिसकी स्लोप दोस्तों ये होती है, जिसकी स्लोप ज्यादा है तो लेमडा कांस्टेंट है, उसका एन ज्यादा है। तो अब आप क्वेश्चन में आए, दोनों ग्राफ को देखते हैं डियर, तो साफ साफ पता लग रहा है हमें, देखो ये स्लोप आपकी ज्यादा है, ये स्लोप आपकी कम है, तो स्पष्ट रूप से थर्ड आंसर हो गया ए का छह नियतांक बीटा से अधिक है, परंतु सदैव बी से तेजी से छह क्यों, ऊपर नीचे देखो दोस्तों स्लोप में फर्क है इसका। ओके, तो ये बहुत सिंपल सी प्रॉब्लम तो नहीं कर सकता मैं, बट आप यदि खाली करना page minus D N by D T equal to lambda by N आप करो तो हो जाता है। ओके थैंक यू। हाँ तो डियर पंच नंबर उन्नीस का आखिरी क्वेश्चन देखो ध्यान से पढ़ना, क्या कहता है, a photon collide with stationary hydrogen atom in ground state inelastically, energy of a collide colliding photon is ten point two electron volt. तो दोस्तों ten point two electron volt का मतलब तो यह है कि फर्स्ट कोष से किस कोष में आ जाएगा, सेकंड कोष में, एक फोटोन का इमिशन हो जाएगा। फिर कहता है after time interval of the order of microsecond another photon collide with same hydrogen atom inelastically with energy of fifteen electron volt. fifteen electron बंदा क्या करेगा, तेरह पॉइंट छह तो खर्च होगा बाहर लाने में, और फिर उसको घुमाएगा किससे, एक पॉइंट चार से। ओके डियर, तो इसका आंसर हो गया दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का फोटोन होगा और एक पॉइंट चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का एक इलेक्ट्रॉन होगा। ओके डियर, तो पहला है वो तो फोटोन निकालेगा, दूसरा उस इलेक्ट्रॉन को बाहर लेके आ जाएगा और बची हुई एनर्जी है वो इलेक्ट्रॉन को घुमाने में खर्च हो जाएगी। ओके डियर, तो आंसर हो गया आपका फोर्थ। Thank you. तो ठीक है बच्चों, ये हमारा उन्नीसवां पंच बिल्कुल सूट हो गया है, आपके पास आ गया है। मैं फिर से कहता हूं बेटा, CLC Sikar यूट्यूब चैनल को फॉलो करो, CLC Sikar फेसबुक पेज को फॉलो करो और CLC के व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ जाओ। क्या करना उसके लिए, अपना नाम, अपना CLC का रोल नंबर, या बाहर के बच्चे हो तो नॉन CLC NEET के हो या आईआईटी के हो, और वो व्हाट्सएप नंबर जिसको व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना है वो सब लिख के मेरे number double nine two eight seven three double eight double eight पे व्हाट्सएप कर दो, आपको व्हाट्सएप ग्रुप जोड़ देंगे। एक आपको पता होगा, आपके अपने CLC ने चार जून से डेली टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रखी है। NEET की डेली टेस्ट होते हैं अपने कहां, CLC लाइव डॉट इन पे, चाहे आईआईटी हो चाहे NEET हो। ओके डियर, तो अब फिर अगले टॉपिक में आपसे मिलते हैं। थैंक यू, जय CLC.